तो पहला है सैस्तितवाद एक परिचह एना इस इस संकलन पार्ट वन इसका बाद में आप फोटो ले ले लेना दूसरा ये bit.lymd student जाईए उसमें परिचह चायन बोलके है उसी के अंदर ये दिया है पर उसमें बाबादी के लेक है उन लेकों के पढ़िये तो उसे क्या होगा कि एक गेनरल जो शब्दावली है भाषा की शैली है ये ये सब पर हमारा ध्यान जाएगा नमबर तीन आप जीवन विद्या एक परिचह इसको देख सकते हैं इसके साथ इसकी वीडियो है अभी यूट्यूब पे तोड़ा सा स्काटर्ड है हमारा चल रहा है वो काम हो जाएगा कुछ समय में एक बाद्यूब आद्यूब अणिये पादर्णा इसके समया लंगई आद्यूब आद्यूब विद्यूब आद्यूब आद्यूब कर दो कर दो कर दो यह भी अनिश्ट यह विडियो बिसिकली इसमें आप यह जो वीडियो है आप उनलाइन देखेंगे ना जीवन विद्याएक परिशे बोल के आएगा 1997 का है यह दोनों के एक साथ देखें वीडियो भी देखें और आडियो भी सुनिए मतब पुस्ता को भी पढ़ना यह यूट्यूब पे मिलेगा वीडियो अभी अनफॉर्टिनेटली बाबा जी के उस वाले चैनल पे नहीं है शायर राकेश गुपता के चैनल पे है आपको मिल जाएगा वो यह सब चल रहा है काम तो जब के खटा हो जाएगा तब इसको करेंगे नमबर त्री नमबर फॉर मद्यस दर्शन एक अवलोकन इसको देखें यह इसी में मिलेगा परिशात्मक लेक में ही मिलेगा मतलब इसी परिशात्मक लेक में आपको यह तीनों पुस्तके मिल जाएगी यह जो परिशात्मक चैन है इस फोल्डर के अंदर आपको यह तीनों पुस्तके मिल जाएगी बट उसके अंदर वो पढ़ने का करम बता रहा हूँ तो उसमें लेक वाले बाग को करके फिर 25 दर्शने कवलोकन इसमें अध्याई 1 से लेकर किसी के पास है 6 तक शायद आप जा सकते हैं उसके बाद अखन, समाज, सार्भों, व्यवस्ता और वो सब आएगा एडि फर्स रीडिंग में वो भरी लगता है यू कन कम बैक बाद में कम बैक एक बार देख लीजेगा बट इदि वो कंपाइल ने हो पा रहा है तो बाद में आ जाईए क्यूंकि वो बुक अपने में काफी वो है साउंड है तो मद्यस दर्शनिक अवलोकन इसके बाद आप पढ़िये अनुभव आत्मक आध्यात्मवाद फिर समादान आत्मक बहत एक बाद फिर 2005 का एक वीडियो है कॉल सत्संग ये अगें यूट्यूब पे आएगा सो बाइदे टाइम ये रीचर हमारी चैनल भी चालो हो जाएगे या में भी नमबर रेट विभार आत्मक जैन्वार इसकी जो वीडियोज है इसके अभी अध्यन शिवेर पठन के साथ की वीडियोज है उन चैनल कॉल जीवन विद्या ओफिशल उसके अंदर 2020 कोविड बोल के प्ले लिस्ट है उसमें पूरा लिस्ट मिलेगा आपको तो यह जो वीडियोज है आपको जीवन विद्या सारे अध्यन शिवेर के वीडियोज जो है वो मिलेंगे तो इसकी इसका करम क्या होना चाहिए पहले वीडियो देखिए एक आदमी एक्स्वेंट कर रहा है पूरे बुक का या एक एक चाप्टर का तो एक चाप्टर का वीडियो देखा एक चाप्टर को पढ़ा सेकंड चाप्टर का वीडियो देखा सेकंड चाप्टर को पढ़ा क्यूंकि पहले से आपके पास को एक्स्वेनेशन मिल रहा है उसके बाद आप जब बुक को पड़ोगे तो आपको उसमें बतलब सुईधा मिलेगी तो ये इसको इस विदी से कुछ कह तो बहुरातम जन्वार तक आजाईए इसमें क्या हुआ है सारे बुक्स का वीडियो है हमारे 40-50 साथ ही होने किया है A to Z सारे बुक्स का देन शिवेर ओनलाइन कोवीड के टाइम चलाया था हम लोगों ने सब बंदो गया था ओफलाइन करेकरम तो ओनलाइन चला था तो उसमें ये हो गया कि हमारे 40-50 स्मित्र मिलकर हो उसमें 80% accuracy है तो आपको फ्रारे मिक्रम में वो बाकी का 20% प्रॉड्लम नहीं देगा ठीक है और उसकी advantage यह है कि क्योंकि पुस्तक reference के साथ है तो बहुत ज़्यादा उसमें वो नहीं आएगी variation तो वीडियो देखना एक chapter उसके बाद पुस्तक पढ़ना फिर second chapter की वीडियो देखना यह आपके साथ advantage यहना तो आप pause करके उसको देख सकते हो विवार आत्मक जन्वात करने के बाद यह करने से इतना यह जो अवलोकन पुस्तक में जितने बिंदू है काफी सारे उसमें स्पष्ट हो जाएंगे जो अध्यन बिंदू वाले हैं फिर आप विकल्प का वीडियो now you are ready for विकल्प वीडियो in YouTube यह जो JVO में है COVID जितने भी मैं अध्यन शिविर के वीडियोस बोल रहा हूँ सब इसी एक ही प्लेइलिस्ट में है तो अभी मैं बार बार नहीं लिखूंगा 2020 COVID में है इसके बाद आप तो यह जो जिवन विद्या परिचय है इसमें भी यह तो राइट तो इसमें तो सीधा बावादी का ही वीडियो है बट इसकी explanation उस जीवन विद्या ओफिशेल में आईगी JVO में है न 2020 COVID में इसको एक आदमी अलग से explain कर रहा है यह तो बावादी का ही सीधा ही उसी को बोल रहा है मतलब उसी का transcript पुस्तक है तो उसमें 97 की recording है पुरानी तो विकल कर लिजिए का वीडियो यूट्यूब पे यह हो जाएगा इसके बाद यह रेडी फॉर मानव वेवार दर्शन हम लोगे मीडी बोलते हैं अगें विट दी वीडियो इसके बाद आप पढ़िये कर्म दर्शन पार्ट थ्री विच इस सहस्तित्ववादी इस काल सहस्तित्ववादी विज्ञान अभी इसमें मैं एक स्टार डालने वाला हूँ 11-12 नंबर में यह उप्शनल है अब मद्यस दर्शन बाई ए नागराज के चैनल में जाईए और 1999 का सहस्तित्ववादी विज्ञान पर वीडियो देखिए यूट्यूब पर बट यह उप्शनल है जिन लोगों को साइंस में इंटरेस्ट है उसमें जाना डिटेल में नहीं तो वहीं तक उसको सुनना जब तक लगता है कि आप पेट भर गया मैं बाद भी सोचूँगा यह ना भी किरिनिता क्या है कर्म उसके बाद उपासना तीसरे का नाम है सहस्तितवादी विग्यान यह लिखाया था उसी बुक में है हाँ वो पढ़ने के लिए बच्छोटी पुस्तिका है वीडियो लंबा है कि यह विकल्ब कैसे है इसको करने के बाद अब आप वेवारवादी समार्शास्त्र को पढ़िये विट वीडियो देन आवरतन्शील अर्थशास्त्र विडियो वीडियो मतलब स्टूडन्स का जो वीडियो है इसको करके अब यह आपके पास चॉइस है अच्छा यह जो भी हम पढ़ेंगे साथ में परिभाषा समिता मैं स्टार लगा दूँगा प्लस में के रून नोट्स आजकल तो डिजिटल में काफी सुलब हो गया है पुस्वकों की डिजिटल कॉपी हो गई आप कम्पिटर में यही कमफटेबल है तो उसी का स्नैपशॉट निकालके कुल मिलाकर इसका हमारा उद्देश क्या है अस्तित्व दर्शन संबंदित वस्तू जीवन संबंदित वस्तू आचरन संबंदित वस्तू ओके फिर मानव के रूप में वो जब जिएगा उससे संबंदित वो तो मैंने दिया आठ कैटेगरी में उसी आठ में वस्तू बनेगी बट उसमें अस्तित्व दर्शन, जीवन ज्ञान, मनुटव पुन आचरन मनुश्य संबंदित, जीने संबंदित आखन समास संबंदित सारभा मेवस्था संबंदित फिर शिक्षा से संबंदित यह ऐसे ऐसे आपने आप आपके अंदर वो बनते जाएगा यह अभी ज़रूती नहीं आपको इसी को repeat करना यह ना लास्ट में नमबर फिफ्टीन में आध्यन प्रक्रिया अभी जो आपके साथ यह जो सत्र किया इसी का यूट्यूब में expanded version है वोई covid folder में तब इसको सुनिए इतना सब होने के बाद ठीक और फिर अभी इतने को repeat कीजिए इसी करम में इसको repeat कीजिएगा इस बीच में आप क्या कर सकते हो अब यह एक करम चल रहा है ना इसके parallel में मैं इस लिख रहा हूँ इस region के लिए ओके आप bit.ly a.nagraj जाईए slash audio slash परिचाय वाला audio और अध्यन वस्तु वाला audio और यह वाला जब सुनूएंगे इसके साथ उसी audio में यह ना by a.nagraj इसमें अध्यन विदी यह अध्यन प्रक्रिया पर audio सुनिये नता parallel में audio चवदा में आवरतन शील अर्शास्त्र प्लस उसका COVID का अध्यन श्वीर का वीडियो उसके बाद अध्यन प्रक्रिया पर COVID का वीडियो यह करने से आपका वस्तु का अप्रोच करने का इक्रम यहां जगह खत्यम होगी तो नमबर 16 यहां दिखता हूँ यह नमबर 16 में रिपीट नमबर 4 यह जो आवलोकन बुक है फिर इसको रिपीट करना आवलोकन क्या करेगा फरस्ट आप जब पढ़ेंगे एक फ्रेम देगा उस वरुद्यान जाएगा बुक्स पढ़ने से उस फ्रेम के अंदर की डिटेल आएगी वो बुक पढ़ने के पद वो डिटेल पुना आवलोकन में कंप्रस होगा आपके लिए ऐसा गूम के आएंगे ना डिस्केवरी ओफ इंडिया करके फिर इंडिया कैसे दिखता है फिर इसका एक शित्र बनेगा ये करने में आपको लगबग एक वर्ष लग जाएगा एक से दो साल आपके स्पीड के नुसर इतना पैट जिन में दी दो तीन घंटा रेगुलर्ली लगा रहे हैं तो इतना होते होते हमारे पास दो फिर एक साल के बाद इसके बाद आपकी स्वतंतरता है आपको जिस वस्तु में इंट्रेस्ट आया आपका द्यान चलेगा जिवन घ्यान पे तो अभी ये इसी से जड़ा ही है पंदरा नंबर अध्यन प्रक्रिया यूट्यूब वही जिवन विद्य ओफिशल में वह यह नोट्स है ना यह 98 पेज जो दिया हाँ यह जो 98 पेज है यह COVID 2020 जिवन विद्य ओफिशल में जाके 2020 COVID में जाएंगे तो अध्यन प्रक्रिया पर मिलेगा अभी एक कर रही है टीम फिर परसों भी इन से बात भी थोड़ा सा हिला हुआ है हमारा सिस्टम बर ठीक हो जाएगा भी और इस करम को भी मैं अभी कभी फुरसत मिले तो इसका फोटो ले लूँगा वेबसाइट पर डाल दूँगा ताकि एक जगह हो जाएगा वो उसमें नहीं मिलेगा वो प्राइवेट है वो नहीं मिलेगा उसमें वो थोड़ा सिर करके फिर मैं इनको बेजूँगा थोड़ा सा करेक्शन करेक्शन नहीं है अज़ेस्टमेंट है उसमें गलत कुछ नहीं है उसको रहने देते हैं आप जो सुन लिया, सुन लिया किसी ने भी तक लिखा ही नहीं उस पर तो कोई नहीं ही चीज है वो मैं आपको पहले ही दिन ही बोल दिया था यह दर्शन डिस्कावरी फेज में है ठीक है? तो यह हो गया तो फोर्थ नमबर को आप रिपीट कर दीजे इसके बाद आप नमबर 17 में दिलिखेंगे तो बाबाजी वीडियोज और ओडियोज तब तक रिलीज हो जाएगा इसको सुनियेगा तो आपको एक पुरा पैड बन जाएगा इस बीच में एक बात रहे गए इधर यह रिपीट नमबर 4 को नमबर 18 कर देंगे औक और नमबर 16 में समाद 1 नमबर 17 में समाद 2 इतना करने से दर्शन की जो theoretical background है यह आपकी स्थिर हो जाएगी अब आपका second phase शुरू होगा कि इसको प्राप्त करने की विधी क्या है यह था हूड वे प्रोक्योरेटिस बीच में आप में से किनी लोगों की शादी हो जाएगी किसी का बच्चा हो जाएगा किसी का जॉब रहेगा किसी का जॉब चले जाएगा यह सब शुलता रहेगा यह आपके अंदर हो रहा है फिर प्राप्त करने की विधी में अब हम लेंगे यह इसके साथ साथ चलेगा ना इसी के बीच में कभी मन कर दे इसको पॉस करके पूरे को देख लो यह सब को करके उसके बाद आप रिपीट करोगे परिभाशा को 16 में समाद 1 17 में समाद 2 18 में रिपीट नमबर 4 इसे ही है प्रतेक शब्र के लिए पर लास्ट में अलग से पढ़ना है तो एक बार स्कैन तुर कर लो बट बीगिनिंग में अलग से परिवाशा समिता देखे बहुत उपयोग नहीं है अभी अभी का जो अदमी है उसके लिए है ठीक है न सभी के लिए कर लाए है वो आपके उपर है ना इनको एक बार देखे आगए आपको दो बार लगता है इनको पांच बार लगता है रेक्मेंड़े एक बार उतने में त्रिप्ती हो गई तो कर लीजिए अत्रिप्ती लगती है कि फिर देखना है उसी को तो उससे में आपका मन अपने आप बनेगा देखे ये तो frame है ये swimming का channel है उसके अंदर stroke जो है swimming के तीन stroke होता है एक butterfly stroke होता आईसा ऐसा जाता है एक आदमी एक long stroke होता है आईसा तो आपका channel अपने आप बनेगा, ये general pathway है किसी को लगए का मैं उढ़री डाइव कर दू उसी जग़े पर अंदर चले जाएगा यह सब अपने आप होगा वो प्रेडिक्टेबल नहीं है समझ रहें ऐसा जाना है किसी को सडली नीशे दिख जाता है कि यहाँ चमाकता हो को दिखता है नीशे चले जाएगा नहीं कर पाएंगे नहीं कर पाएंगे इसलिए उसको स्थिर करना रेकमेंडेड है तो स्थिर करने के लिए दो ही चीज कहा यहाँ जगडा मत होने दो जगडा नहीं करूंगा इसका पति गयत ले लो जगडा नहीं होने कई की तरीका है मुँखो Opening रतना जगड़ा होता हुआ नहीं तो कुल मिला करकर कै आब बात कम करना कम बात करने यदि जगड़ा से मुख थी कोई कुछ बोला चांस रो मुँखो लने जगड़ा होता है कि आब मुने घुलें कोई जगड़ा होता है तमिल में ना जो बोलना कुवा में जाके बख दे पीशे कुवा आता घर के जो बखना कुवा में जाके बख आदमी को मत बखो क्यूंकि वो हेल पैदा करेगा फिर ये हट जाएगा पूरा ये वो disturbance create करेगा वैसे ही धर जो चल रहा है उसमें बहुत disturbance मत करो भी हाँ ताकत है तो कर लेना ये बहदुरी है तो कर लेना दो चाहिए पैसे का ताकत चाहिए ये बहदुरी चाहिए और ये होते रहेगा हमारे आपके करने से समाज में कोई परिवर्तर नहीं होता है ये हम अपने ये अध्यन के expression के रूप में आपका मन होतो करो नहीं होतो वो आपकी इच्छा के उपर है नहीं वो नीचे का numbering ना ठीक है वो उसके बाद है तब तक वो release हो जाएगा उसलिए रखा तो प्राप्ति की विधी क्या है एक्चुली आप ये पंदरा नंबर को हटाई दो अभी यहाँ पर तो क्या 14 हो गया ना so 15, 16, 17 and 18 ओके तबी तो दे रहे हैं वो ही है तो वापस कहीं को देंगे ठीक है बोलेंगे दोनों पूछने वाला आदमी बोलेगा बाबाची भी बोलेंगे बट आपको फोकस करना है बाबाची जो बोल रहा ही तो पूछने वाला बोल रहा है उस पर कम देहन देना वो आपना कविता सुना रहा बाबा जी उसका उतर दे रहे वो यूट्यूब चैनल बता है ना बाबा जी का मद्याज जर्शन Originals बाई ए नागराज यूट्यूब चैनल अंडर प्रोग्रेस है यूट्यूब पे मद्याज जर्शन original, डूढनेंगे तो यह मिलेगा G1 with their duplicate डूढने से यह मिलेगा भाषा है, official मतलब यह original हो गया तो दूसरा duplicate हो गया ना उसके लिए, ठीक है तो बाबादी का सब आपको यहां मिल जाएगा यह जो bid.ly नागराज है, इसमें भी उपलब्ध होगा जिसको डाउनलोड करना है, वहां से डाउनलोड कर ले यह repository है यह हमेशा के लिए है यह YouTube अगरे का भरोसा नहीं, किस दिन Google डूब जाएगा, बेज देगा, बिग जाएगा सब्सक्रिप्शन सर्विस, कुछ भी भरोसा नहीं यह हमारे कंट्रोल में है कुछ भी, कभी भी बाबा जी का कुछ भी डाउनलोड यह इधर ही जाना है इधर उधर से यह WhatsApp, WhatsApp से जो गूमता है, यह सब पता नहीं यहां जितने original documents हैं, उसके उपर एक particular font, वो मने हम लोगों ने font खरीदा है उस font में उपर दिवेपत संसान लिखा रहेगा यह नागराजी मद्याजर्शन लिखा रहेगा उन document पर विश्वास कीजिए ठीक है यह stamped है प्रतिक document यहां पर stamp करके ही जाएगा ठीक है 19 नंबर में आप तीन नहीं आएगा अब तो नहीं आएगा तो फिर प्राप्ति की विधी को जब आप करेंगे तब अध्यन प्रक्रिया प्लस वीडियो 2020 वाला फिर 20 में आप देख पढ़िये अभ्यास दर्शन यहाँ पर 18 में आके 19 में आप अनुभर दर्शन पढ़ सकते हैं ओके 20 में अध्यन पढ़िया 21 में अभ्यास दर्शन 22 में कर्म दर्शन 1 & 2 फिर 23 में यह मैं स्टार कर रहा हूँ मतलब ऑप्शनल है मनो विग्यान इतने में आपका एक रीडिंग का पैट पूरा हो गया जरुत नहीं अभी यह करने के बाद फिर आपको अपना उद्देश बनेगा कि आपको कौन सा वस्तू समझना है फिर उस उद्देश के अनुसार पढ़ना तो डेली रीडिंग के हिसाब से इसके बाद जब आपका एक करम चल की यह सब स्थिर हो जाएगा फिर आप अपने हिसाब से पढ़ो आपको मनो विग्यान अच्छा लगा उसको पढ़ो आपको अदेश दर्शन इंटेस्टिंग लग रहा है उसको पढ़ो आपको वापत जिवन ने जब परिशे शिविर करना है वो कर लेना यह सब करने के बाद ठीक है ना यह सब आप कर सकते हैं फिर तो सेकंड राउंड राउंड टू आपके जिग्यास अनुसार बेसिकली वो जो वस्तु है वो क्लियर होना हमारा पढ़ने का जो उदेश है सिंपल है समझने की वस्तु क्या है यह सपष्ट हो जाए जीने की वस्तु क्या है यह सपष्ट हो जाए और व्यवस्ता में प्रमानित करने के वस्तु क्या है? ये स्पष्ट हो जाए, ये तीन है तामने के वस्तुओं का नाम है नियम, नयाय, धर्म, सत्य, ये सब जीने के वस्तुओं क्या है? संबन, मूल, अच्यरित्र, स्वधन, स्वणार, ये सब और प्रमानित करने की वस्तु जो परंपरा में आईगी, बहार आएगा, ये सब अखन समाज, पांशवा सोपान, चटा सोपान, दूसरा सोपान, तीसरा सोपान, ये सब, तो इसका outcome आपका ऐसा होना पड़ेगा, आउटपुट, समझने की वस्तु, जीने की वस्तु और प्रमानित, मानव परंपरा की वस्तु, तीनो दिया धर्शन में, ये आपका output है, वस्तु, ठीक है ना, समझने की वस्तु, जीने की वस्तु प्रमानित, इसी करम से जाएगा, समझने कि सिर वस्तु सिर होगी वो जीने माया को उसके बाद प्रमान पहले ही कर सकते हैं आपका जिग्यासा होता है तो पांचवे सोपान में क्या है आटवे सोपान में क्या पढ़ सकते हैं वो बनेगा कुछ नहीं अमार अंदर ही रहेगा भार कुछ नहीं बनेगा यह है तो राउंड टूप में आप अपके अपने जिग्यासे अनुसार पढ़िए फिर यदि रेगुलर रीडिंग के रूप में देखेंगे कि किन पुस्तोकों को आपको लंबे समय करना पढ़ेगा तो मानव वहार दर्शन जिसके कई रीडिंग्स आपको करनी पढ़ेंगे चार पांचे साथ इस करम में आपके जिग्यासे अनुसार आप जो करेंगे इसके बाद आपका यह शोद या अडवांस्ट शोद में आप आएंगे तब आप लाइबरेरी को देखना ठीक है इसमें पूर संसकरन पुस्तकों के उसमें आप फोन कर लीजिए कौन से बुक का कौन सा संसकरन देखना बता दूँगा यदि यह सब पढ़ने के बाद अनुत्तरित आपके पास कोई बिंदू रह जाएंगे दो तीन उसके लिए शोत करना पड़ेगा ठीक तो पूर संसकरन उसके बाद यह सब मैं अध्यन के लिष्टी से कह रहा हूँ लेखों में शिक्षा पर भी लेख है इस बीच में आप पहले सी टीचर थे आपको टीचिंग का मन होता है बाबा जी के शिक्षा का लेख पढ़ लेना पटो अध्यन नहीं है शिक्षा का वस्तू साक्षात कर का वस्तू नहीं है वो प्रमानित करने का वस्तू है ठीक है प्रावड लोगों के लिए यह तीनों एक साथ चलता है यह समझ में आता है प्रॉड आदमी के लिए एक समझने की वस्तू, जीने की वस्तू, प्रमानित करने की वस्तू ऐसा बना है वन, टू प्लस री और फोर जिनका पहले से समाज के पती ध्यान चले गया है वो चार में भी पैर रखेगा ऐसा तो यह बाबा जी के लेकों को देख लीजिए पर्याप्त है, उसके बाद डाइरी का संकलन तब तक तैयार हो जाएगा जब तक आप यहां पहुंचोगे यह शोद ए शोद बी मेरे जैसे जो विद्यहरती हैं यह जो शोद कर रहे हैं इसको आप पढ़िये मैं कर रहा हूँ बाकी लोग जो करना चाहते कर सकते हैं उसमें स्पिसिफिकली साक्षाथकार को लेकर कुछ पेपर मिलेगा आपको यह ना, यह सब चल रहा है मैं मान रहा हूँ, बाकी लोग भी करते होंगे बोट को लेकर होगा यह राउंड टू आपका अध्यन है स्टेज टू इसको अध्यन बोलेंगे अभी यहाँ जो अध्यन शिवर डिजाइन हुआ है उसके अनुसार हुआ है यह दर्शन वाद्शाथ, प्रजूम्स कि आप राउंड टू में रहेंगे फिर इसको इस करम से पढ़ना अपने जिग्यासा अनुसार नहीं इसी करम से पढ़ना और उसमें जिग्यासा को जिग्यासा के अनुसार आप जंप कर सकते हो रेगिलर रीडिंग में जिग्यासा अच्छा हो गया है यह स्टेज वन, स्टेज टू phase 3 stage ने बोलेंगे phase 3 phase 4 पूर संसकर और अन विद्यारती लेकि यह दोनों इकी है यह करते करते एक समय आपका स्थिर हो जाएगा foundation, plane, super structure column, beam, सब set हो गया उसके बाद फिर हम मनन में क्या करना उस पर बात करेंगे इस बीच में आपका मनन कुछ हो भी जाएगा stage 4 में या बाकी जो library है अभी तक तो हम अरतमान संसकरन available audio video में ही गूम रहे है जो बच गया, यदि कुछ बचता है तो जाना, नहीं बचता है तो बढ़िया है, बच्चे के साथ खेलिए माबाप का सेवा कीजे मने कुछ श्रम कीजे पैसे को कमाईए, गोल पकाईए या खिलाएए लोगों को और कुछ उपियों की चीज करिए समाज के लिए बाबाजी के कुछ वर्क्स को टाइपिंग कीजे समेल अनेटेंड कीजे, सब चलता रहेगा हाँ, आप पैचान लीजे जो आपको लगता आप से श्रेष्ट है और डिपेंडेबल है, ऐसे किसी वेक्ति को चैन कर लीजे वो यहां तक चल पाएंगे आपके साथ इसके बाद आपको इसके बाद मनन है फिर आप मनन गोश्टी में आएंगे आपको चैन करना पड़ेगा आपको जो ठीक लगे तीन चार में चलो बेस्ट आफ त्री होता है न, एक मैच से जब त्रिप्ति नहीं होती है तो तीन लेते लोग मैं तो वही करता था कुछ डाउट है तीनको भी पूछता तो उसको भी पूछता तो इसको भी पूछता था तिपिकली दो आँसर मैच करते तो उसको लेके मैं चलता था तीन लोगों को पकड़ लेना ठीक है तो यह है तो इससे आपको यह मतलब बेसिकली पाचन योग है हाजमुला डालके है यह जर्शन को पढ़ना हाजमुला डालके कैसा पढ़े है पाचन योग करके अभी छे मेना करके पढ़ना है यह आप में बन गया होगा बागी आपको यह करना है यहां रहना, यहां रहके करो यहां के लोगों से बात करना कुछ रम करूंगा, यह करूंगा, वो करूंगा बिजनौर में हम लोगों का एक जगह है वहां भी कोई नहीं है, बहुत सारा जगह है कोई नहीं मतलब लोग कम है हमारी संस्था है सारे शॉर्ट स्टाउट है लोग है ही नहीं तो इसके अंदर रहना है यहां रह सकते हैं बाहर रहना बाहर रह सकते हैं इसके बाहर अपने घर पे रहना अपने घर पे रह सकते हैं कहीं भी जाए यह दिछा हो तो यह करते रहे यह मेरे ओर से कोई है नहीं कि आपको एक करना है यह करम है जहां रुखना आपको रुखो जहां पतंग उड़ना उड़ालो सब आपके उपर है ठीक है यह बीची में आपको अनुभो हो गया तो बहुत अच्छा है नहीं हुआ तो भी बहुत अच्छा है ठीक है ना तिपिकली यहां आते आते मने हम दर्शन को साथा दस बार पढ़ चुके होंगे यहां आते आते और आप पढ़ाने योगे हो जाएंगे सारे पुस्तकों को यहां आते आते बिना देखे पढ़ा सकते पुस्तक क्या वशक्ता नहीं है फिर यह इसमें क्या करना है का लगानी है यह शास्तरध्यन तक मैंने आपको बता दिया यह भी आपको सारा डायरी पढ़ना नहीं है डायरीों का संकलन हो रहा है लेकों का संकलन हो रहा है विद्याती शोद पत्र आप पढ़ सकते हैं अलग अलग यह इसलिए इसको इस स्टेज में रखा है ताकि पहले ऑफिशल से गुर्ट पर फिर वो शोद को आप देखिए नहीं तो बायस हो जाएगा तीखिए वो तो पब्लिक डोमेन में है जिसको कब जब पढ़ना पढ़ सकता है इसलिए शोद पत्र का मतलब वो रेफेरेंस के साथ रहे कि कौन से बुक से लिया जा रहा है जैसे अभी 98 पेज में किया है ऐसा फोटो की चले हाँ तो ये क्रम है अभी इतना मतलब उपलब्ध है तो इस बीच में बाबा जी का आडियो वीडियो जैसे बनेगा कि आडियो वीडियो बुक्स के अनुसार नहीं है सरोप्रतम आडियो 97 की है अन्तिम आडियो ऑक्टोबर 2013 की है उसी क्रम से आप सुन सकते हो दूसरा हम अरेंजमेंट देंगे टोपिक वाइस आपको अस्तितो दर्शन में इंटेस्ट अस्तितो दर्शन की फोल्डर मिलेगी उसमें प्रकाशन का एक फोल्डर बनेगा आप प्रकाशन को समझना चारे तो उसको ड्रिल डाउन कर सकते हैं ऐसे यह पुरा शोध है यह दर्शन का एक बहुत बड़ा विशाल भाग होता है फिर यह जो मनन होता है यह पुस्तक में नहीं होता हमारे अंदर होता है इसलिए हम कुछी लिखा नहीं है हाँ हाँ फिफ्ट फेस मनन इस बीच में आपको मनन होके कुछ साक्षातकार हो सकता है ऐसा नहीं है 21 प्रकार की इच्छा है वो उस पर है न किसी का टेबल चुराने चाते हो यह ऐसा थोड़ी इच्छा होता है कोई किस शरीर से संबंदित इच्छा है कोई इच्छा क्या अस्वादन अपिक्षा है जब तक आप चोरी करके नहीं खा रहे है यह ना आप खा सकते हो फिर स्वास्थ होना नहीं होना आपके उपर है ठीक भाई रोज चार गुलब जमन खाने का मन करता है खालो यार क्या प्राब्लम है जब तक चोरी करके नहीं खालो खालो यह सब बुक पढ़के लगता है कि बहुत पिटा ही हो गया मैं आइस्क्रीम खाऊंगे जाके खाले ना चार आदमी से मिनने का मन करता है मिल लो परधन, परणारी, परपुरुष और परपिडा मैंने बोल लिया परपिडा का इकीविदी है मुँ बंद रखना परणारी, परपुरुष बंद करने के लिए हाथ परणारी, परणारी, परधन के लिए हाथ को बंद के रखना है बस, अपनी चीजों को बंद लिया तो हम सुरक्षा में आगे फिर उसके अंदर आप जो करते हैं वो वेद है या अपराद है अपराद के अलावा जितनी भी इच्छा है वो ठीक है अच्छा, या अपराद इक मान सिकता है लेकिन प्रकटने हो रहा तो भी ठीक है बाहर दो नहीं दिये ना अंदर ही उसको पचा रहे हैं फिर ये मनन वाले में किसी स्टेज में, इस ये चौथे में आते आते आप मनन के किसी इसमें आ जाएंगे रेगिलर रीडिंग करेंगे तो लगबग 3-4 राउंड होगा आपका 5-6-7 राउंड भी हो सकता है 6-10 राउंड हो जाएगा बुक्स का उसमें कुछ ये दि बचता है तब आपको अडवांस शोर्ट की अवशकता पड़े ये दि कुछ ने बच रहा है तो सीधा इसको कर सकते है ये तो तब है पूरा संसकरन इसमें कुछ फिट नहीं हो रहा है केवल तब recommended है ने तो उसमें मत उल्जिये ने तो मैंने नासान नहीं हो इसको निपटना ठीक है ना ये तो इसलिए पुरा रख दिया है क्योंकि नेक्स टैम आपको मिलूंगा नहीं मुलूंगा मुझे पता नहीं तो आपके सामने जान करी रहे बट अभी के लिए आप फर्स्ट वाले आप फर्स्ट वाला कर लेंगे और सेकेंड में आ जाएंगे तब तक काफी आपको दर्शन आप परिशे शिवर ले सकतें एक हादा भुक पढ़ा लेंगे ये सब हो जाएगा हाँ फॉर्थ में फॉर्थ में लिखा है बता है न ये सब पूर संसकरेंट सारे बुक्स के लेक और डाइरी पनरह हजार पेज है और जो विध्याति शोद पत्र है जो भी मिलेंगे अलग-अलग शोद पत्र का मतलब ये नहीं है कि वो बता रहे कि न्याए क्या है वो तो लेक हो गया शोद पत्र का मतलब दर्शन की कोई असपष्ट एरिया जिस पर वो बेक्ती अपना अनुमान या अपना रिसर्च करके बता रहा है जैसे एक उधारन अब ये शासरे ध्यन में क्या इशूस आ सकती है ये कहीं लिखा नहीं है बढ़ होता है किसी को दो पता है किसी को एक पता है कोई तीन सोचा है ये एक शोट पत्र कहलाएगा इभी जो चोटा आप मने बुसका इंग नमूना है स्पेसिमेन है ऐसे बहुत लोग बनाएंगे तो उससे हमको लाब मिलता है कि भाई हमारे पहले लोगोंने कुछ सोचा है तो सही है नही है उसको सोच सकते है बट उसको मुल्यांकित करने के लिए बैक ग्राउंड चाहिए नहीं तो मुल्यांकित ही नहीं कर सकते जैसे मैंने यह दस बता है आपको क्या पता है यह दस होता है कि नहीं आप मान लिए ठीक है ना ऐसा पस लॉग एंड शॉट इतना है यह पासन योग यह है अभी जो आदमी इसके पहले परिशे शिविर्ग जितना दो करना है किसी को चार करना है छे करना है इधर उदर से कुछ सुन लिया है वो सब ठीक है ऐसा जिस क्रम से यह शिविर्ग चला वो है राउंड टू मानवहार दर्शन करम दर्शन फिर अभ्यास दर्शन फिर अभ्यास दर्शन वैसे तो पढ़े होंगे आपको इधर एई करम था न वही करम है बाबाजी का recommended करम यह उसकी तैरी है इसके पहले जो आप शिविर करके यह सब करते हैं उसको ऐसे पढ़के समझने के लिए योगयता विक्सित करने के लिए है जैसे यह 21, 22 है अभ्यास दर्शन, करम दर्शन 1, 2 and 18 क्या है? 20 अध्यान प्रक्रिया यह सब related एक ही set है यह वह अध्यान विरी क्या है? क्लियर हुए बिना अभ्यास दर्शन भी स्पष्ट नहीं हो पाएगा अभ्यास दर्शन स्पष्ट हुए बिना करम दर्शन 1 and 2 भी आपको क्लियर भाषा सुन लेंगे अमती, सुमती, कुमती, धुर्मती, वसुमती बुद्धिया है दि भी बुद्धिया है वो connect नहीं हो पाएगा वो connect हो, in fact वो बुद्धिया पिद्धिया तो बुद्धिया इधर आके connect होंगी यह शोद के स्थर पर आप स्वाइम शोद करोगे तो जो कर्म है और उपासना है अभ्यास है, अध्यन है यह सब कंपाईल होगा आपके अंदर अच्छा इसमें समय नहीं है यह पूरे कुछ है मेन में पूरा करना है, कर लो जिन में दोई घंटा सोना बिस साल में करना बिस साल में, इसमें टाइम नहीं है there is no time समय कहीं लिखा है phases लिखे है यह होने के बाद मनन तो मनन में क्या होता है उसका शोल, मनन का तातपरे का है विशलिशन और मनन में अंतर क्या है मनन और उपासना में क्या अंतर संबंध है मनन में क्या बादाए होती है कि हाँ आते आते श्रवन शास्रे देन के बादाओं से more or less पार करके अपन निकल चुके होंगे उसमें यदि आपके पास जैसे शब्द दोश है संशय दोशेरी है तो इतना घुसोगोई नहीं यहीं पहले ही निपड़ जाएगा पहले वाला जो हमने किया फिर शब्द दोशेरी है तो भी यहां तक नहीं आएंगे इधर ही पूरा हो जागी इसकी जरौती नहीं पड़ेगी विपड़ यह दोशेरी है वो बना रह सकता है लंबे समय तक यहां तक भी बना रह सकता है विपड़ यह ना कालपनिक दोश भी बना सकता है बट कल्पन एक दोश्र इधर तक आएगा ने उपर ही ट्रिप्ट हो जाएगा हमारे कल्पना के अनुसर हमने मान लिया कुछ वस्तु के बारे में या अपने स्थिती के बारे में यहां मान लिया कि मेरा बोध हो गया मैं चार बार मानवार रदशन पढ़ा लिया तो एक दिन ऐसा लग सकता है कि यही बोध है यह सब वो है अधिम उल्यन दोश विक्षेप हो सकता है यह रीडिंग पुरा होने के पहले हम स्कूल कुछ भी एक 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 जामपल दे रहा हूँ आप सेंटर बना लिए नहीं करना नहीं बोल रहा हूँ वो एक पार्ट है यह हमको क्लियर रहे और सब के लिए मने कंबल्शन नहीं है जिसका जिस समय वो चीज बनता है तो वो करे अधियन के डिश्टी से ऐसे है इसका कितना पक्ष हम कैसा बैलन्स करेंगे वो तो मैं आपको बता दिया यह चार में बैलन्स आप तै करोगे दिन में एक घंटा पढ़ना है सबेरे चार बजे उटना है दो बजे उटना है एक बजे उटके पढ़ना आप तै करो दो बजे उटना है बहुत ती उरता है आग जली है तो दो बज़े उटना पांच बज़े तो पड़ो उस यह बाद जॉब पे जाओ यह तकलिफ यह बैलन्स आप तै करेंगे आपकी वो तो लिख दिया था चार इधर यह चार इस चारों के अभ्यास उसमें हमारी स्थिति ऐसा है इसको इंगलिश में बोलते है लॉंग और शॉर्ट और अफ़ अधियन शॉर्ट में भी इतना है उसको लॉंग भी इतना ही है ठीक है तो इसमें स्टेबल मनन आपाएगा इतना करने के बाद यह मनन मतलब मनन स्टेबिलिटी आ जाएगी हाँ इधर धे जागरती होगा इसके पहले धे स्पष्टता होगा और बीच में धे शांती और संतोष होगा एबरेज पहले दिन से धे जागरती होना हो सकता है रह रहे जागरती का धे होना यूजिली धे स्पष्टता होता है वो कवर कर ले था आपके लिए शास्त्रे धेन के पहले ब्रह्म से मुक्ती और दुख से मुक्ती दो बैंड दिया था याद है वो नोट्स में ब्रह्म भी भौतिक ध्रम व्यभारिक भ्रम बौधिक भ्रम और आध्यात्मिक भ्रम जिनका आध्यात्मिक पक्ष्ट में स्पष्टता के अवशक्ता मेंसूस होती है वो जागरती का धे है इसके पहले हम स्पष्टता चाहते है अब ही हमारा धे क्या है नांगराजी दर्शन में लिखे क्या है यही धे है जिग्यासा क्या है धरशन लिखी कैसी गई है प्रसम जिग्यासा फिर आएगा ये जिने में क्यों ने आ रहा है फिर अध्यन मेरी पर जाएगा मेरे को साक्षात कार क्यों ने हो रहा है ये दि आता है तो वो भी ने आता है तो जी कैसा ही नहीं है तो वो भी कोई तकलीफ नहीं जब तक हम बिना चोरी किये बिना व्यपचार किये बिना जगडा किये जी रहे हैं आप सुरक्षित हो यह बेटर देन दे वर्ड नो बढ़िया पूरे अनंत भ्रहमान तक सोचके बढ़िया अपना आलू चाट खा रहे हो तो प्रॉब्लम क्या है बगल वाला भी ना सोचे खा रहे हैं इतना ही तो अंतर है ना कोई तकलीफ नहीं विन विन है यह में लॉस कुछ भी नहीं है अच्छा जीवन अक्षय शक्ति अच्छाबल है, संपन है तो अक्षयता को कहीं लगा सकते हैं नहीं ठीक है यह पढ़ने का क्रम आप लोगे वो अच्छा जपिंग सीधा सीधा यह बढ़िया बढ़ने का क्रम आप लोगे I would not as of now जो मेरे observation में आया है maybe thousand out of one person can do now I don't know whether you are that one out of that thousand neither do you know or he knows नहीं पता है यह परिचेश्विर करके इधर कूदना this is like ragging intellectual ragging है वो in my opinion परिचेश्विर करके maybe at this stage this stage he can come maybe eight is ideal recommended or minimum at four so इसमें दो तीन साल उनका चला है you know दुनिया को सोच के अपने and then they have made up their mind ideally but दुनिया भी ideal है नहीं छुट्टी अभी ही मिल सकती चार साल बार चादी हो जाएगी पती नहीं आएगी तो करो so then you get a taste of it कोई तकलिफ नहीं you're not losing anything and then शीविर में अभी तो यह खाना भी जोरदार बन गया हम लोग जब थे के वर बरबटी और लोकी खाते थे 2010 में यह कुक को और यह सब सिस्टम बढ़िया बन गया है और हम लोग भार बटके खाते थे वो जो गैल वो है सामने जो पानी रखने का जग़ा है वो ही kitchen तो वो ही dining room था यह बना ही नहीं था तो हम लोग खाते रहते थे वो कीड़ा गिरता रहता था प्लेट पे तो हम लोग कीड़ा हाटा हाटा के खाते रहते थे light बन करके अंधरे में light बोलने से यह कीड़ा पहुत होता है तो ideally यह अच्छा यह हम यह सोचेंगे कि बच्छा बच्पन से इस स्कूल में पढ़ रहा है तो maybe age 16 वो इसके लिए थायर होता है यह से यह लोग हैं चेतना विकास मूले शिक्षा कि उसके यह कुछ भी मानलो मेरी ही बेटी है क्या है यह चेतना वाले स्कूल में नहीं जाएगी नहीं जा रही है तो यही मैं अब कब उसका कोई पूर तयारी कर लेता हूँ by around 18 उतनी maturity आपाती है 18 to 20 कि यहां से शुरू करें so वो भी इदर आके let us say 16, 18 जो अपना अभी graduation का जो time है 18 अभी को जावरेश लगता है मुझे they can go through this this can be kept for masters and this can be kept for PhD and this is postdoc ऐसा ही करेंगे तो ऐसा बनेगा Manan postdoc है वो उसके पहले very rare कोई एक अधा बहुती starlight जीवन आगे तो अलग बात है if I start a 6 मेना शीवर this is my opinion I am not running any 6 मेना यह बाबाजी का recommended design stage 2 मैं गरीबी का design बता रहा हूँ थीक है अभी इसके बाद का भी थोड़ा सा step back यह 6 मेने के शीवर का आपको question क्या था इसके बाद पढ़ने का करम क्या होना चे वो में बता रहा हूँ अब उसको छे मेने के शीवर में ऐसा होना चे यह सब अनेसेसरी discussion है छे मेने के शीवर क्या design होगा वो शीवर कंड़ करता है वो तै करेगा क्या आप तै करेंगे कि मैं तै करूँ वो आपका personal decision है वो आपकी life circumstance को लेकर है यह दि आपका यह वाला स्थिर है एना तो आप आजाओ यह दि आपको लगता है अभी समय है एना भाद में विवा हो जाएगा अभी तो कर ले ना but you treat it as a precursor to this तो ठीक है आपको कोई दिकत नहीं आएगी आपको clear होना चाहिए कि क्या करने जा रहे हैं और आगे की करम क्या है एक बार 6 मेने कर लिया इसलिए हमारा अध्यन हो गया पठान हो गया कुछ भी नहीं है कहां क्या लिखा है आपको पता चलेगा और पढ़ने की योग्यता बनेगी उसके बाद वस्तुगत रूप से इसको अपरोच करना है तो ये करम है चाहिए 6 मेने के बाद करो पहले करो ये पूर तैयारी देगा आपको ये stage 2 में वस्तू को समझने के लिए ऐसा कोई फाउल थोड़ी है कि पहले आपने कर लिया तो ये नहीं कर सकते हो येशा नहीं है जैसी ये मैने करम ये सुझाया है बीच में आपको लगता नहीं अभी मेरा दोस्त भी मानवहर दर्शन पढ़ रहा है मेरे को पढ़ना है तो ठीक है 10 नमबर को नमबर में पढ़ लेना तकलिफ क्या है यसे फिजिक्स की सिलबस बनती है वो कौन था लड़का उसको कहां से कैसा समझेगा थोड़ी पता चलता है सिलबस एक बनी रहती है ना एक का उसमें मैतेमेटिक स्टॉंग होता है तो उस पक्ष को लेके आगे दोड़ जाता है यह सिलबस में नहीं है उसको भी पढ़ लेता है रेफरेंस बुक से ऐसे तो होता है सिलबस आवरेज श्यूस के लिए दिया जाता है यह वो है आज कल ना दे कॉल इट सी बी एम एम कॉन्फिदेंस बिलडिंग मेशर यह confidence building measure अप्रोच है यह अब आपके जीवन में अंदर पहले से यह हो गया कि मैं इसी के लिए पैदा हुआ था तो ठीक है सीधा दर्शानवार शास्तर पढ़ लीजे इसके round two reading में आप दर्शानवार शास्तर समिधान पढ़के फिर आप अपने अनुसार इसको कर सकते है regular reading में आ जाएगा प्रती दिन एक घंटा दो घंटा तीन गंटा जो आप से बनता है sound हो tractor का हाँ यदि कोई आप बड़े decisions ले रहे हैं और shattering की घर को छोड़के आना है या ये करना है वो ideally हाँ आप कि इसमें घुसरे हो ये clarity चाहिए मेरे अनुसार या वो जिग्यासा रहे कि इसके अंतर तक जाओंगा really वो fixed है तो जितनी भी issues आती हैं वो आपको छूएंगे नहीं कई बार ये रहता है कि 4-5 साल के लिए UPSC के लिए try करूं ऐसा मेरा रहता है धेयाई के रूप में कि 4-5 साल में बढ़िया से लगाऊंगा जम करके तो वो बिना इसके इस परस्ता है कि नहीं करने चाहिए इसको और UPSC से कोई संबन नहीं है न आपको UPSC करना करो UPSC क्यों कर रहे हैं पूछना चाहिए आपको पैसे के लिए कर रहे हूँ तो उससे easy कोई विजी है तो उसको कर ले न क्यूंकि probability wise देखोगे तो 4-5 साल बरके किते लोगों को UPSC मिलता है तो यह जी उसको गनिती विजी से तौलेंगे कि यह जी failure rate उसमे 96% है तूस चीज को क्या जाए जिसमें failure rate केवल 40% है 20% है यह न स्टेट सर्वेस यह चोटा मोटा forest का का काम post office भूसर है न फिर UPSC पद के लिए कर रहे हैं पैसे के लिए कर रहे हैं किस के लिए कर रहे हैं सब short करना है वो सब परिछे शिविर का question है यह जो क्रम है इधर आते आते stage 3 आते इसलिए उसको round 2 में रखा है मैंने यहां आते आते यह सारा आपका निपटना चाहिए चाहिए एक वर्ष लगे दो वर्ष लगे दर्शन को पढ़के समझना यह मेरा life का focus हो जाए तो यह दर्शन को समझना और उसके अनुसार जीना उसके कारेकरमों में लगना समझने की वस्तू जीने की वस्तू और उससे related प्रवान या परंपरा मतलब उसका कारेकरम यह लोग को आपकरन कारेकरम है LP ठीक है यह इसी करम से आता है दूसरा विजी नहीं है ठीक है तो UPSC करना है कि नहीं आपको यह शोट करका देखना पड़ेगा सो एंडिक्षन करके देखिएगा कि उसमें पड़ के लिए आप कर रहे है पैसे के स्टेबिलिटी के लिए भी कर रहे है अब मैंने जानता हुआ उसका मैं कभी ट्राइ किया नहीं उसका परसिंटेज क्या है सकसस का पता नहीं फिर UPSC करके जो जाब मिलेगा उससे जो मैंने का दो लाग रुपे सैलरी मिलेगा उतनी के हमारी आवशक्ता भी है कि नहीं यह दि देखे अध्यन विडिस से आने तो सब देखना पड़ेगा कि इसकी आवशक्ता कितनी है घर परिवार के आवशक्ता कितनी है यह ना मेरी आवशक्ता यह तीनों के संतलन में आपका उत्तर है वो UPSC से मद्यश दर्शीन की लो कोपि करन होता नहीं। बनी उस ही की लो कप्य करन होगा ना। वो आप करके इतना हो सकता है कि आप कलेक्टर बनगे तो इदर ट्रांस्वामर नहीं है तो आप ट्रांस्वामर बिटाओ के दे दोगे आप किदर पोस्ट होंगे हो यह सब बड़ा मुश्किल है आपको लोखेव अपिकरन करना है तो UPSC बहुत कॉंप्लिकेटेड मेथड है उसके लिए। पहले वुप करना है तो पहले स समझना पड़े यह नमबर तीन में लिखाना माराज है इधार है लोख का पिकरन का रेक्चमेंडेड पहले उसका परेशनी नहीं बनता है तो प्राइमरी फोकस में उसको रखना ए तो सेकेंडरी टर्शेरी फोकस में रखना ठीक है, वो तो मैंने बता दिया इच्छा और प्रोडिती के नुसार है ऐसे मैं हूँ, मेरा पढ़ाने का मनी ने करता तो ठीक है, ऐसा फाउल थोड़ी है मेरा दिन जिस दिन मन करेगा करूँगा अब भी मैं शिक्षा कैसा होगा, इसके शोट पर संतुष रहता, तो मेरे लिए उतर ठीक है किसी दिन मुझे लगे नहीं, इससे पुरा नहीं हो रहा बच्चों के साथ जुड़ना है, तो मैं करूँगा आप है, इनको पहले से शिक्षा में करना ये करेंगे कर सकते हैं, तो उसको उसको फिर तीन नमबर से जोड सकते हैं कि हम विद्याले में काम करें पढ़ाएं उसका हमको मांदे मिले, 14, 15, 16, कुछ भी, उससे हमारा घर भी चले, एना उट-पटांग हमको पैसे के लिए काम भी नहीं करना पड़े और हम अपना अध्यन भी करते रहें और उससे दुनिया में जितना जाना चाहिए, अपने अब जाएगा समझ रहें मैं तब अभी यही जॉब्स को देखेंगे तो सबसे सुरक्षित जॉब कीचिंग का ही है यही जॉब्स ही करना है तो बाकी समाद में आके इधर आते-आते उसके आवशक्ता मैसूस होगी कि हम श्रमपूरवग जी हैं या सौलमण पूरवग जी हैं फिर वो सौलमण में जाएंगे तो वो सौधन पर पूरा डिस्क्रेशन किया था उसमें वो सारा पकेट खुलेगा जैसे आप सौलमण बोलेंगे सौधन बोलेंगे इधरी किया था ना वो तीन्शार इसी हाल में किया था वो भी ऐसे ही भाईया वो जीव आपको डिसाइट करना पड़ेगा आपको जीवचेatan का सिलबस पढ़ना है या आपके उपर, उसका उत्तर मैं ने दे सकता हूँ, मैं यह नहीं बोलड़ा, आप मत पढ़िए, वो पढ़ना है, तो UPSC का syllabus पढ़ो ना, उसका exam क्यों देना है, आपको उसका वस्तू एदी क्लियर होता है, यह अच्छा लगता है, तो पढ़िए, इस बीच में आप science के लिए भला करना और आपकी interest के चीज़, आप एक, दो, एक, तीन और चार नमबर को mix कर रहे हैं, एक ही च्छा में यही problem है, विध्यारती वाला जो है, यह दर्शन पूरा करके देगा, पैसा बनना वाला एक अलग stream है, दर्शन को पढ़ाते हुए, आप पैसा नहीं बना कर रहा है न, इसको अलग-अलग कर लो, और आपका interest है, विध्यारती के रूप में, नागराजी के समाज शास्त्रे के जाएगा, आपको कालमाक्स का पढ़ना है, वो तो पुस्तक वैसी उपलब देना, यूपेसी के notes उपलब देना, नेट पे, आजकल तो सब तो upload हो गया ये पढ़ लिया नहीं, मैं उपर-उपर से scan किया हूँ, पढ़ लिया का मतलब यहां तक आना, उसमें 12 साल लगाना पढ़ेगा, मेरे को फुर्शत नहीं है, किसी भी दर्शन को पढ़ने का मतलब इधर तक पहुंच पाना, इधर, तो हर एक दर्शन के लिए 12-12 साल लगा पढ़ेगा ना, मैं कैसा बोलो वेधा दर्शन पढ़ लिया, कोई टाइम ने, हाँ, फर्स्ट येर का मैं टाइमिंग बोल सकता है, एक साल, शेकंड येर को छे मेने में कर लो, सेकंड राउंड को, थर्ड राउंड फिर वो रेगल रीडिंग में आ जाता है, जेड़ साल तक का तो प्रेडिक्शन कर सकते हैं, फिर आप सर्वेक्शन करके देख सकते हों कि आपके पहले जो लोग इस कदम पर चले हैं, उनको कितना टाइम लगा कि शिश के लिए, उसका एवरेज, यही कुछ, मैंने, सौमिता बना के रखना है, तो उसमें हम मान सकते हैं कि जी, क इनको ऐसा लगा तो मेरे को उसका टेन, ट्विटी परसंट कम लगेगा, उसको दस साल लग गया, मैं दो दिन में करके दिखाऊंगा, यह फिर विकल्प दोश है, काल्पनिक दोश हो, ऐसा होता नहीं, तो आपके पहले जो लोग चले हैं, इसका सर्वेक्शन करके देख ल होंगे या उससे 50% जाद अच्छे होंगे, तो आधे टाइम मान लो, हमको लगता है कि हम देव पुरिश है, जन्म ले लिए हैं, तो आची बात है, वो भी ठीक है, आपको शिश्य भी मिल सकते हैं, ठीक है न, ठीक है यह पढ़ने का करा, मुझे लगता है इतने में पूरा है, पूरा मटेरियल भी इतना ही है, सब को मैंने रख भी दिया, ठीक, यह रेकमेंडेट यह आप पूछेंगे मुझे तो यह उत्तर है, बीच में आपको जो बन करना, करता हो करना, यह और कोई से अच्छा कुछ बोलता है, उसको करना, यह सब यहां तक पहुंचने का वि पहुंचो, चाहे यूटीूब से पहुंचो, यह तक पहुंचने में क्या समझ मायगा, यह तीन चीजे अलग-अलग हो जाएंगी, यह जो उपर लिखा, समझने की वस्तु, क्लियर, यह क्लियर हो जाएगा आपको, जीने की वस्तु परंपरा में प्रमानित होने की वस्तु परंपरा प्रमान की वस्तु ये तीन क्लियर हो जाएगा इधर पिर शक्षातकार के लिए हम है उसमें और मैं? हाँ राउंड टू में दिया न? दर्शन वार शास्तर का करम जो है हाँ ये उस समय पढ़ पाते हैं तो पढ़िये तभी भी कुछ समझ में नहीं आता है तो दो साल फिर ट्राए करना उसके बाद भी नहीं समझ में आता है तो उसके बाद ट्राए करना समीधान अभी आएगा ना नेक स्टाप उसमे पड़लो नहीं वो तो यह है ना कि हम वाचिक का मतलब व्यभार पक्ष है ना पूरा वाचिक केवल व्यभार के लिए लगता है और होगा ना वो अपने आप होगा ना वो जो उसमें दिया था वो तीन करम बताया थे ना पहले ही दिन उसके ओर यू में रख दिया था फिर उसके डीटेल में हम नहीं गए ये जितना मैं बोल रहा हूँ ये तो शोद वाला पार्ट है शास्तरद्यन वाला पार्ट ये ना इसके साथ बात तो हुई थी ये जीना वाला तो बने गए ना व्यवार बनी ही रहती है ये ना कार बने ही रहेगा समाद बना ही रहेगा किसी दिन हमको लगेगा कि ठीक है बहुत हो गया पढ़ना मैं थोड़ा पेड़ लगा लेता हूँ ये सब रहे गई वाचिक पूरा व्यवार है ये जीना, यह पूरा बाचिक है व्यवार के करम को देखेंगे तो मनुश्य के साथ जुड़ता है तो यह शास्त्र जो है तत्वशोत प्रधान है जीना बना ही रहता है आन्शिक रूप में सो मुल्यंकन रहेगा ही इसकी तीवरता नहीं बनती है शास्त्र जिन के स्टेज में मतलब हम यह नहीं बूल सकते ही कि मैंने व्यवार अभ्यास किया व्यवार होता रहेगा व्यवार अभ्यास करना और व्यवार होते रहने में अंतर है तो वो मोटा मोटी यह स्टेज आने तक व्यवार अभ्यास करना हूँ ये वाली चीज नहीं रहेगी वो विवहार को हम नाम दिये रहेंगे विवहार अभ्यास जैसे मैं आपके घर आया कुछ खाया मैं बोल दूँगा मैं इनके आप विवहार विवहार को तो नाम दे सकते हैं पर वो विवहार अभ्यास का प्रात्मिक चरण है, इसलिए वो बात हुई थी कि छोटे बच्चे बेदी देखेंगे, तो वो बच्पन से ही व्यवार शुरू कर देता है, मतलब सोशल इंटरक्शन उसका प्रारम हो जाता है, अभी ये सोम भया की पोती कितना पचास दिन की है, आदमे को देखके कुछ ब तो वो केवल पशू नहीं है, कि मतलब केवल खा पी रहा, कीड़ा जैसा नहीं है वो, अलग हो गया, अब ये जो व्यवार वाला भाग है भाईया, ये फिर वात्षिक वाले में केवल व्यवार है, और व्यवारी के लिए वात्षिक है अरिकांच, बाकी तो हमारे जो हमने शोद किया है, उसको पढ़ाते समय वैलिडेट करना, या जो परंपरा के प्रती, जैसे मैं अभी ये नोट्स बनाता हूँ, तो ये क्या है, ये परंपरा के लिए मेरी योगदान है, कितना भी जोटा ह मेरे से इतना बनता है, ठीक, वो लिखना तो मानसिक प्रक्रिया हो गया, बोलना वाचिक है, बट ये पूरे दिन तो नहीं है, ये जीना तो नहीं है, ये जीना नहीं है, ये प्रैक्टिस है, ये नहीं वहीं, तो ये अध्यान का भाग है, ये जीने का भाग नहीं है, ये उसके फल पर मेरा कन्टρώL नहीं है उसको तब मैं बोलोंगा जब मेरे पास कन्टरोल है हलांकि वैसा कन्टरोल पे आगे भी जाके नहीं होता है तो यह जी देखेंगे तो समझने और परंपरा को करने वाले पक्ष़ मा आ जाता है यह जो हम बोलते है बाकी पूरा मनुष्य के साथ भैया वेवार में संबंद एवम संपरक में आएगा, ट्रेन में जा रहे है, किसी से बात कर रहे है, वो संपरका निरूआ हो रहा है घर के लोगों के साथ रोज जिनके साथ उटना बाटना है मित्र जैसे सान्सानमून के साथ व्यवार वाला पक्ष हो रहा है ये जो सोम ल्यांकण है ये भी internal प्रोसेस है ये भी internal है ये भी internal है जीने मेरी देखेंगे तो लोगों के साथ कुछ बोल रहे हैं करम अभ्यास भी काईक है करने वाले पाठ में है एकशली व्यवार में देखो तो उसमें ये सारे मांसिक करमे तत्तो कर शोध और मुल्यंकर न आ जाएगा। मांसिक है करमें, हम किसी के बारे में बुरा भला कुछ सोच रहे हैं वही आ जाएगा। तो कर्म के दिश्ची से देखेंगे तो ये तीनों चीजी इंटेग्रेटेड दिखेंगे ये सारा कर्म है फिर ये तीनों में मानसिक कर्म ही लग रहा है और व्यवार और कर्म में काईक और वाचिक भी लगेगा और व्यवस्ता में जीने वाले पार्ट में काईक और वाचिक भी लगेगा उसके मूल में मानसिक है ही इसलिए कर्म इसलिए वो जो कर्म और उपासना वाले को इधर रखा पढ़ने के लिए अब्यास दर्शन के साथ और इसमें मनन वाले में आके वो स्ट्रक्चर हो जाएगा तो ये पूरा मिलके कर्म है ये उसका उपासना भाग है और ये ग्यान है ऐसा आएगा ये इसकी जो फिटी है दर्शन के एक अध्यन विजी ने बाबाजी ने अब तो जितना हुआ सब डाल दिया इसलिए उसमें से कोई एक को चलने से सुईधा मिलती या तो कर्म उपासना वाले मेथर्ट से हम चलें फिर ये स्ट्रक्चर के वशक्ता नहीं है या फिर मैंने अभ्यास दर्शन में जैसे लिखें बट उसमें भी थोड़ा थोड़ा ही दिया है चिंतना अभ्यास और ये सब भाशाएं आई है कर्म दर्शन में नहीं तो कारिट नहीं तो काईक और वाचिक दोनों आएगा ना तो उसमें करिद भी आएगा कारिट भी आएगा अनुमोदन भी आएगा अनुमोदन का मतलब है कि कोई गल्टी हो रहा है हम चुप बैठ रहे हैं जब से हमारे यहां एक एक स्वाइजेट संस्ता में तमाशा हो गई यह ना वो अनिस्पेक्टेड था ऐसे जगए ऐसे स्थान से जब एक समय आया कि लगा कि यह बरदाश के बाहर हो रहा है यह तो फिर हमारे जो परमपरा है जो नमबर थ्री है मेरी एक प्रात्मिक्ता दर्शन की परमपरा उसको बादित कर रहा है और वो मेरा नेटिक जिम्मेदारी मैं मान के रखाओं तो मैंने निने लिया कि मैं उसमें बोलूँगा मैं चुपने रहूँगा तो हम दस बारा लोगों से बात किये तो दो तीन बोले कि मितरता बनाओ दो बोले हम उनको जो करना हो करने दो वो तो बाकी जो आर्ट टैयर हो उनके साथ हमने किया कुछ, किया भी क्या Physically कुछ नहीं किया, वो मानसी की किया, उसका एक करवाया, उसका प्रभाव गई, वो हुआ उसका जो होना ता हुआ, तो ये अनुमदन है, तो अनुमदन वाले में typically Typically, गलती के मैं पक्ष, गलती हो रहा है और मैं उसको कहीं से भोग रहा हूँ, या मेरे सिस्टम से वो छू रहा है, तब वो अनुमोधन है, जैसे भी मान लेते हैं, भारत पाकिसान पर अटैक करता है, अब मेरे सोचने नहीं सोचने से कुछ परकने पड़ता नो तो करेगा ही या पाकिसान भारत पर टैक करता है, अनुमोधन मानसिक रूप में यह होगा कि उसके प्रती मेरे में क्या भाव आया, अच्छा है कुटाई करोन का, इडि ऐसा सोचता भी हो तो उसके पीछे का क्या कारण है, वो फिर वैद है कि अवैद है, न्याए है कि अन्याए है, धर में कि अधर में, यहां अपड़ेगा, हाँ, मतलब वो तो फिर और, मतलब व्यभार अभ्यास में, जो सूफ में भागे उस पर बात करना चाहिए कि, मैंने जैसे काई क्वाचिक मांसिक हो गया, इसको कर रहे हैं, करा रहे हैं, तो कराने वाले में, नहीं वो तो देखिए, मैं क्यों, नहीं वो तो देखिए, वो तो नहीं बोलना तो आप्शन है नहीं, हम बोलना चाहिए, लेकिन बोलने में हमारी लिमिटेशन क्या है, वो हम स्पर्ष्ट कर दें, इसे कोई आके मुझे पूछता है कि यार पनीर बटर मसाला कैसे बनाना है, और मेरे को थोड़ा अधिक पता है, तो मैं थोड़ा बोलूँगा, पड़ यह बोलना में आज तक अभी बनाने उसको किसी ने खाया नहीं, यह ना, वो तुमने पूछा, हमने इतना बोल दिया, तो हमारी लिमिटेशन उस एरिया में, चाहे इस में हो, घ्यान में हो, वो हमारी स्थिति कॉम्स प्रस्ट कर दे तो वो क्लियर हो गया, वो हमारे उपर फिर इश्यू नहीं है, भलब इस टाइप के अडवाइस वाले एक्जामपल में, यह ना, यह तो, यह तो मतलब कृती है, हम इक करी रहे हैं, यह ना, कारित में हमको कोई पद या कोई चीज चाहिए, जो हम, फिर वो सार्थकता वाले में तो कारित होते ही रहता है, बच्चों से कुछ बोलता है, मैं कम से कम चार-पांश लोगों से कुछ काम करवा रहा हूं, बटो, मेरे घर जोला बरने के ल वो तो जेलने वाला काम में आएगा, यह हम इसका दो पक्षान है, एक तो हम अपने और से जो कर रहे हैं, और दूसरे वाली क्या पक्षा क्या है? वही, तो उसको करा लो में, वही वही या, तो काम करने वाली विधी को पहले, जो अभी कॉर्परेट्स में होता है ना, रोल्स और डिस्पॉंसबिलिटी, वो एक अच्छी प्राटिस है, मेरे अनुसर, किसी भी व्यवस्ता के लिए, चाहे वो परिवार के हो, किसी जगा क ले हो, और उसमें, जो प्रदत अधिकार है, और समयोचित अधिकार, उसको जोड के, उस पर मनन करना चाहिए, और जितने भी लोग है, वो तभी काम करेगा, जब बाकी लोग भी उस अभ्यास को कर रहे हैं, हम ही कर रहे हैं, तो फिर केवल जहलने वाला ही होगा, क्योंकि उस फ्रेम में और कोई है यह नहीं, इसलिए फिर थोड़ी सी वो सिस्टम्स या ऐसे जगों पर रहने के लिए, मतलब अभ्यास में मिचुरिटी क्या वशकता है, या इनी मुद्दों पर बातचीत करना चाहिए, अपस में, एक अधियन के लिए बैटे, एक अभ्यास के ल इस तर यह सब मैंटर करेगा, को कुछ लोगों को लगेगा यह इतना सिंपल चीज को हम इतना कॉम्प्लिकेट क्यों करें, इतना मीटिंग करके इतना डिफिकल्टी साथ एजिली तो होई जाता है, तो वो भी हो सकता है, बहुत लोगों को जैसे जो लोग और इस तर यह इतना मीटिंग करके इतना डिफिकल्टी साथ जो लोग अपना ही दुकान अपने ही इंड़स्टी चला है, उनको अके लिए ही डिसिशन लेने का अभ्यास रहता है, जो लोग गाओं में काम किया रहते हैं, वो बिना डिसकुशन का किया रहते हैं, और वो कर इसका कामी इतना है बोना और उसको भोलता है भूल गया, तो कर क्या रहता है यह, जबकि इससे उसका पेट भरना है, एक मान सिखता है भाई, टिकेट इजी मतलब बिन्दास जीरे, उसके लगा का कहां सही इतना मतलब मरे जा रहा है न, ठीक है यह भूल गया एपरिल में, मही में लगा देते हैं, लेट आगया, आधा ही हुआ, हम तो एकदम इंजिनियर करेंगे कि उसका साइज सोर सेंटिमेटर का आना चाहिए, तो उसके लिए कौन सेट हमें कितना बूंद पानी चाहिए, यह इंजिनिरिंग अप्रोच है, तो यह जो अप्रोच्च्छ है कार मतलब यह तो कारेवाले में हो गए, वैवस्तावाले में, तो उसमें भी फिर पर रोल्स क्या है, फिर रिस्पॉंस्बिलिटीज क्या है, फिर कारे करने का जो एक डीसंसी होता है कि कितना इंटेफिरेंस करने हैं, नहीं करने हैं, यह ना, एंड उसमें री कुईसी का रोल है follow up करने का तो उसका decency हो कि वो कितना follow up कर यह नहीं कि हरा दे और नहीं होने से फिर वो कैसे रियाग करेगा वो तो उसके विवहार अभ्यास का पक्ष है उसका ध्यन की कमी है तो उत्ते डीप में जाएंगे तो इतना सारा एक पूरा पोटली मिलेगा बने कारित और कारित और अनुमोदित ने कई बार अनुमोदन नहीं भी होने से चुप रहना पड़ता है क्योंकि उसकी अवशक्ता ही महसुस नहीं हो सभी में तो फिर चुप रहना ही है तो हमारे अंदर उसकी सहमत ही नहीं है लेकिन हम होने दे रहें क्यूंकि वो सबसे क्या है friction free method है साथ में रहने का तो कई बार practical पर इसको बनाया जा सकता है इसको भी इसके अलग-अलग जो वो है चलिए 11.35 को आते हैं तो अभी हम questions ले लेंगे ये तो हो गया book का करम, पढ़ने का करम आद हमारा आंतिम देंगे पढ़ ट्रांसलेशन दिक करना है तो इसके stage फोर के पहले ट्राइमत करना stage 3 पूरा करके फिर करो पहला stage 1 करो अभी ये जो छे मेने का हुआ है ये आपको एक general overview दिया है जिसको भास बोलते है अलपा भास इदर उदर फिर एक बार आप अपना ये जो मैंने करम बताया इसको करना इससे आपको लाब मिलेगा फिर दर्शन वार शास्तर को एक करम से पढ़िएगा second phase में third phase में regular reading में आ जाईए फिर इसका प्रारंबिक बुक पहले क्या करना चाहिए परिभाषा समिता को translate करना चाहिए अर्बी में पहले शब्दों को fix करना या उर्दो में उसको करके एक वेक्ति है हापुड में वो भी इसलाम धर्म में पैदा हुए अमरोहा में है क्या भाई है ये ये भाई संबंदों से मुझे ये तकलिफ होता है कि आदनी का नाम भूल जाता है क्यावल भाई रह जाता है एक मिनिट अमरोहा यूपी में है अमरोहा बट नमबर मिल जाएगा अमरोहा में एक मुसलमान धर्म के वेक्ति है वो मिल जाएगा आपको जरूदर और एक है अपने जहपूर में इसमाइल टाक इसमाइल टाक जी पहले से बावा जी से मिले है इस विदी से विदीवत अध्यन में नहीं आए तो वो जो आप करोगे उन से जंच्वाना आप मुझे दिखाओगे तो मुझे समिज में नहीं आएगा तो पहले परिवाशा समिता कुस्तिर करना उसमें भी कौन से परिवाशाओं कुस्तिर करेंगे ये डॉक्यमेंट में जो आठ वर्गों में दिया है पहले उसकुस्तिर कीजे फिर बाकी परिवाशा समिता कुस्तिर कीजे फिर जिवन नज़ा परिशे को ट्रांसलेट करना उसके बाद वो संकलन वन संकलन टू को स्रांट्रेट करना वो इजी पड़ेगा पाकि उसके बाद दर्शन को ट्रांसलेट करने की योगेता आएगी तब तक आपका स्टेज फॉर के आसपास कुछ आ जाएगा अध्यन तो वो आपके अध्यन के लिए उपयोगी के रूप में मान सकते हैं जो रेगिलर वाला रीडिंग में आ जाओगे ना तब वर्ड्स को करना शुरू करना बट उर्दू का बेस अर्बी में है तो आपको अर्बी बेस को ध्यान में रखते हुए करना पड़ेगा यह जितने सेकंडरी लैंग्वेजें तो सब करप्ट है जैसे इंगलिश करप्ट लैंग्वेज कचड़ा भाषा है कचड़ा नहीं ललू है तो अर्बी ठीक है आपको नहीं आता है कम आता है ठीक है कर लोगे क्या भारत में भी जो अर्दू बोलते हैं अलग अलग जगए अलग अलग है यूपे में अलग बोलते हैं हैदरबाद में तो तेलगो मिक्स्ट है उसमें उसके मैं जातू सू आतू सू ऐसा बोलता है मैं गया सारी मैं तो सू जातू सू ना ऐसा बोलता हो हर्भी मैं तो बुर्जू साउट में सिंग सॉंग टोन अलग है यही इच्छा हो तो कीजिए ठीक है सबी भाषाँ में तो जाने ही पड़ेगा मैं इंग्लिश टांस्टेशन करने का सोचा हूँ बट शार्ट के आयू के बाद अभी है पंदरा वर्श तब तक ये बेस सिर हो जाए अभी इंग्लिश में लिखता हूँ बट वाई सही है दर्शन के डिश्टी से बहुत हेवी नहीं है वो उसको पढ़ता कोई नहीं है भारत में किसी को भी उर्दू अगरे मों हिंदी पढ़ने में तकलिफ नहीं है पहले उस मांसिकता से उटना पड़ेगा जो भाषा और धर्म के प्रती जो आसकती है भाषा के प्रती भी आसकती रहता है मनुश का धर्म के प्रती तो रहता ही है उससे उटने से इच्छा बनेगी संभावना बनती है तब कर पाएंगे तब तक के लिए आप अपने अभ्यास के दिश्टी से करेंगे बड़ स्टेज थ्री में करना जब आपका regular reading हो जाए तो तीन राउंड चार बार दरशन शास्तर पढ़ लिया है स्टेज थ्री में आते हैं ते कितना राउंड लिखा हूं मैं छे से दस राउंड लंबा रेंज है हो क्योंकि अभी हमारे मेरा जो community है मैं जिन के साथ उठता बढ़ता हूं सभी के साथ उठता बढ़ता हूं मेरे साथ जो लोग काम के शुरू किये हैं मेरे पहले सबका 6 और 10 के बीच हुआ है पिछले 25 साल का लोगों का देखेंगे 6 तो 10 राउंड समझते हुए आईसा ही तो था पठन नहीं 4-5 तो होई गया सभी लोगों का प्रॉड जिसको बोलेंगे अध्यन में वो स्टेज 4 में कितना किये वो एक भी नहीं किया अभी तक सब अभी तो रिलीज हुआ साल भर पहले मटेरियली नहीं था पहले अब मैं पूना में हूँ फुर्सत हूँ तो मैं पढ़ता हूँ दिन में गंटा आधा हो गया मेरा पढ़ते हुए ठीक है न? ये चले गए किदर? उनके क्वेशन था कल इधर आ गया अच्छा तीक बताए कल क्वेशन से आब हास का कुछ कह रहे थे हाँ अभी क्या है? उस वाक्य का मतलब यह है कि बाबा जी चितरन क्रिया को अनुभो मोलक विजी से परिभाशित किया अनुभो गामी विजी से परिभाशा नहीं है उसका जो भी जीवन क्रियाम पढ़ते हैं आप पढ़ेंगे इसलिए मनोविज्यान को मैंने बोला लास्ट में कर लो ये सब करके आपका स्थिर हो जाए तब आपके अंदर जिग्यासा बनेगी कि दया को मैं और अच्छे से समझना चाहता हूँ तब मनोविज्यान में दया का परिभाशा काम आता है उसके पहले वो केवल पोर्शन आपका बढ़ते जाएगा ये भी पढ़ना है वो भी पढ़ना है उसके पहले मनोविज्यान के अवशक्ता नहीं पढ़ेगी कुछ सुने रहते हैं उसके अधार पर हम चित्रित करते हैं इसको हम अपना समझ बांते हैं जबकि वो अपना रहता नहीं यो किसी किनी के वाक्यों का जैसे मैं इंजिनिरिंग पढ़ा मैं मानता हूं मुझे electronics engineering आता है मुझे आता है ठीक है मेरे अंदर ग्रहन हो गया और उसके तरक स्विकार हो गया लेकिन जिन्होंने रेफरेंस बुक लिखा उसके कारण हुआ ठीक तो वो भाशा पढ़ने से हमारे अंदर चितरित क्रिया स्वाइम होता है जैसे यह लौ पढ़ते हैं चितरित होने की करम यही है इसको अभी हम समझ मानते हैं तो यह दर्शन पढ़ने से क्या हो रहा है हमारे अंदर या क्या होना चाहिए होगा कि इसके भाशा के अर्थ के स्वरूप में हमारे अंदर चितरित हो रहा है तो actually हम क्या चित्रित कर रहे हैं नागराजी के जीवन में जो intention था कि आडमी को पढ़के ये चित्रित होना है उस चित्रों को हम match कर रहे हैं ये आपका नहीं है मेरा भी नहीं है चित्रन क्रिया आपका है उसमें जो वस्तू है उनका दिया हुआ है वो अस्तित्यों में कोई वस्तू है तो वो जो अस्तित्यों में वस्तू है उसको सही डंक से चित्रित करने के लिए तुलन करना पढ़ता है न्याय धर्म सत्य के डिष्टी से वो यदि न्याय धर्म सत्य का डिष्टी स्थिर नहीं है तो वो जो चितरन होता है हमारे अंदर भाशा क्या थार पर स्वाहिम चितरित होना वो आभास उसका बुरा नहीं होगा अप्रॉक्सिमेशन होगा है उसमें एरर होगी उसके पहले केवल प्रिया प्रिये प्रधान विजी से लिए चितरित करेंगे वो और बड़ा प्रोब्लम है वो भी पर ये दोश का एकदम जो हम बात के थे कल उसमें हमारी कलपना उस अर्थ के उपर सूपर इंपोस हो गई हमारे प्रिद्रिष्टी के अनुसार कि मेरे अनुसार नयाय ऐसा है ऐसा चले जाएगा हो भाषा नयाय का है परिभाषा नागरजी का है अर्थ जो है हमारा हो जाएगा आथिक और वो आला अर्थ कम हो जाएगा वो जो एक्जाक्ट अर्थ हो हमारे अंदर चितरित होना इसी का नाम है श्रवन फुलनेस में उसका उसके लिए तुलन आवशक है क्यो तुलन आवशक है ये जो भाषा हम सुने हैं उसकी वस्तू नयाय दर्म सत्य से समभन दित वस्तू है उस वस्तू को देखने के लिए हमारे अंदर उसकी योग meu दृष्टि चाहिए वो दिष्टी नहीं है वो वस्तों नहीं दिखेगी वो दिखने जैसे लगेगा लेकिन उसके मूल में दिष्टी पर यह इतलाप कई होगा एक उधारन है जैसे हमको वेवसाय में स्वावलंबी होना है एक आदमी पढ़ता है बढ़िया एकदम फायर अप हो जाता है नहीं में होंगा प्रकृति के साथ जुड़ूँगा तो हमने मान लो कुछ भी मैं कुर्सी बनाता हूँ तो वेवसाय में स्वावलंबी शब्द को सुना हो उसको क्रिया रूपे में परिवर्टित करने जाता हूँ बट कुर्सी बनाते समय और बेचते समय उसमें लाप की दिश्टी जुड़ जाएगी तो फिर मैं यही सोचनगा मेरा कुर्सी कैसे बिके फिर नील कमल का कुर्सी 700 का है मैं 600 में रोखो कि 800 में रोखjem फिर शेंदर शेकर भहिया की भी कुर्सी बन रहे है दोनों समर्दी में बिक रहा है तो उनका रिट कम है तो उनकी बिकेगी मेरी ने बिकेगी तो शुरुआत क्या था? नियम पूरोग सॉलम बन का और क्रियानवित क्या हुआ? लाप पूरोग सॉलम बन तो यह जो विनिमे की प्रक्रिय है इसमें जब तक न्याय न्याय की रिष्टी न्याय की रिष्टी नहीं जुडेगी वो बात नहीं बनेगी जीवन में घटना के रूप में लगे का कि सौलम भी हुआ है मानो ठीक है यह मेरा उत्तर लंबा हो जाता है क्या ठीक है यह और शॉट कर दू मेरी पत्नी बोलते है तुम्हारे बार्षा से नीन दाती है टोन से आप क्या करूँ गला एक ही जैसे आप वो एलोक्यूशन कॉम्पटिशन में तो नहीं हूँ कि उपर नीचे करते हैं एलोक्यूशन में न पॉब्लिक स्पिकिंग में उपर नीचे बोलते हैं लोगों को क्या है मैंने हिलाने के लिए और उनको एंटर्टेन रखने के लिए आपको एंटर्टेन करने की मेरे में कोई भी इच्छा नहीं है तो इसलिए बनता ही नहीं भाषा आईसा ही बनता है वो एक भर में इसी रूम में परिचेशी बे ले रहा था सोम भाई को लेना था वो बिमार पढ़के फीवर हो गया तो मुझे बोले तुम ले लो तो आट वर्ष पहले काफी लोग थे असी नब्बे लोग तो लास्ट में अस्टेतो दर्शन वाली पाट आई शून है वो भीगा है ऐसे करने से सुंग ढंकन वो हो गया वो पूरा तो मेरी पत्नी अभी तो बोलती कि तुम्हारा बहुत ही उसको ड्रोन बोलते है ड्रोन साउंड ड्रोन जो चलता है न ऐसा लगता आपको ड्रोन जैसा ही है नहीं है पट इस बार तो शिविर बहुत एफिशेंट रहा मुझे लगबग उटना नहीं पड़ा मैं बहुत अच्छा लगा ये आईसा सा करके बहुतना बहुत एनरजी कंदर्वेशन हो गया नहीं तो इधर दोड़ो उधर दोड़ो इधर दोड़ो वही थखा देता है एक सीमा से अधिक मनुश्य का अटेंशन कैप्चर नहीं कर सकते उसके बाद उसके जीवनी में होना है उसको तो मैं सोचता हम पहले से हो जाए काहे को उतना एफ़र्ट करके उसको प्रोच साहित करे कि तू समझे ला ऐसा कर ले वैसा कर ले यसी यह जो पीछे लिका है यह मार्क तो आपका है ना कि मेरा है क्या आपको करना है मैं इसमें दो बटरफले ड्राव कर दूँ और बड़िया लाल पिला पीपिटी बना दूँ इससे थोड़ी आपा देन करेंगे इसलिए माध्या दर्शन की वैबसाइट सारे ब्लाक और वाइट में है बोरिंग फिर बहुत लोग वाः यह है कविता देखो काली दास होई जाता है दर्शन पढ़ने से तो उसके लिए फिर कलर पहले ब्लैक एंड में इट सौट ब्लैक फ़ॉंड था तो फिर पीछे मैंने थोड़ा सा वाइलेट कलर कर दिया भी कोई बोला इट इस बरी बोर ही मैं बोला ठीक है करंग मार दे तो पीछे वाइलेट मार दिया बस वो परिचे शिविर के साइट में दो-चार कलर मारा है उसको भी सीरियस मैंने पूछा मैं ऐसे सर्वे करते हैं हमारे कोई फ्रेंड्स हैं उनके बच्चे आई टी वगर इसे निकल गए मैं सुचता हूँ कि ये ठीक है एक आदमी बोल रहा है और आगे चली हो गया कहानी हो गयी है नेक्स्ट इसी में मतलब की नयाय धर्म सत्य चीतरित होने के बाद दृष्टी आएगा की नयाय धर्म सत्य दृष्टी से तुलन करेंगे तो लग दो चीतरित हो गाई दोनों एक साथ आएगा पहले न्याय धर्म सत्य का जो भाषा है वो चितरन मन में भाषा मन में भाषा से अर्थ का कन्वर्जन वो अर्थ के स्वरूप में चित्त में चितरन यह आपके लिए सुचना मिलती है सरवप्रथम जैसे आप जो भी पढ़े इसमें, ये मनन है, ये श्रवन है, ये न्याए है, ये सत्य है, ये वस्तुगत सत्य है ये जो चित्य में शब्द आया है, ये चित्य पहले सो जो धंदा पानी कर रहा था, उससे संबंदित शब्द नहीं है पहले चित्ते में जो धन्दा पानी था यह प्रिये हितलाप का है चाहे वो फिजिक्स में हो, मैद्स में हो साइन्स में अंतर है कि अंशिक रूप में सत्य की दिष्टी लगती है नहीं तो कर नहीं सकते हैं प्रिये विजी से साइन्स संभवे नहीं है जिसे ये दो बैठे हैं lawyer वो तो advocate है ये lawyer बराबर ये भी है दो advocate एक lawyer बैठे है तीन हो गए lawyer दिखते दिखते हैं तीन हो गए तो तो जो law सहीता लिखी है जिसको ये लोग मानते है ये माना गया है कि वही नयाए है उसको interpret करते समय judge किसी का सरनेम देखके यदि decision पास करता है वो pre-adjusty है उसको फिरो challenge करेगा fact के उपर और वो होता ही है अभी ये लोग बोलते है कि इनके कलेजियम सिस्टम पर प्रशन चिन लग गया जितने हमारे कुछ लोग थे वो judge भी थे इदर उदर वो बोलता है वो सब कुनवा है सब अपने बच्चे बाल, संदान, कजन को बिठाने के लिए system बना पूरा तो नयाए का शब्द आया नयाए के अर्थ में वो शब्द का अर्थ चित्रित होता है अभी लेकिन उसकी जो वस्तु है वो उसमें प्रियों घुल गया नहीं तो लाब घुल गया पैसा बनाने के लिए में judge बन गया तो judge नहीं रहा हो ठीक है? नयाए कर्थ में तो judge नहीं है ऐसा है तो जब तक खाने पीने उत्पादन और विवार में अच्छा बुरा तक हमारा सीमित है सब पर ये हितलाद दिश्टी ही है ये जो पूरा परिभाशा है ये सब नयाए दरम सत्य से है इसमें पक्ष भी पक्ष नहीं है तो इसका भाशा और परिभाशा पर हम ध्यान देते हैं श्रवन करके जो शोट करेंगे वो खुलेगा उसको खुलने का परित्त करेंगे वो खुलने का जब भी हम परित्त करेंगे दर्शन जैसे लिही गई है उसके लिए आपके तुलन के नयाए धर्म सत्य संबंदिर जो दिश्टी है उसको वो टटो लेगा फोर्स करेगा हूँ, ऐसा है ये, मामला, जैसे एक बच्चा अभी स्कूल जाता है, भी गनित, इनके स्कूल में गनित पढ़ाते हैं, इनके स्कूल मतलब आच छोटी का स्कूल, वो गनित क्या कर रहा है उस बच्चे में, वो जब भाशा आता है, उसका चित रिडी नहीं है, उसको ग्रहन करने, उसको पता ही नहीं है क्या आ रहा है, तो देरे देरे अभ्यास जो कराते हैं, और गनित का जो लॉजिक को उसको समझ में आता है, उसके वृत्ती को ऐसे काम करने के लिए वो फोर्स करता है, वो फोर्स होके जब मैच होता है, तो वो बोलेगा कि वो प् बूला नहीं जाता, इज़ी रट के बोलता है तो भूल जाएगा, ठीक है, कोई चीज ये वस्तु के लिए असकारे रट करता है, ठीक, जैसे आगे बढ़ते जाएंगे साथ साथ तो और मतलब और अच्छे से होते जाएगा, अच्छे से होने का मतलब यह आभाज को पूरा ह होना, वही आगे मनन में होगा, मनन में उसका फिनिशिंग टच, यह लोडिंग प्रोसस से आपके स्टेज तू, स्टेज त्री तक लोडिंग हो जाएगी, यह जो लिखाए स्टेज फूर, वो मनन का बाउन्टरी है, उसमें प्रोससिंग शुरू हो जाएगा, सही अर्थो में, उसके पहले भी करेंगे, बट वो accuracy नहीं रहीगी उसमें, जैसे वैवहार अभ्यास, वैवहार की अभ्हार की accuracy नहीं हो पाएगी उसके पहले, वैवहार करेंगे और post-mauṭय में को द्याना आएगा, यह करना था वो नहीं होना था, इसनि नहीं बोल दिया, बट वो live नहीं होगा, वही विदी है, यह करते-करते फिर आगे बड़ेगा, इनको देने हैं एक बार, ऐसा राउंड-राउंड गुमते हैं, इनका माइक है, अभी एक्च्छल में जो मेरे साथ हुआ उसी में से एक कोस्च्छन, यह मेरे से बन रहा था, एक्च्छल जीने में, कि जो जेलना वाला बात बताया थे ना, कि जेलना अभी भी चल रहा है, पहले चल रहा था, अभी चल रहा है, मतलब दोस्तों अपने रिष्टेदारी में, वैवहार के रूप में, तो जब मैं अभी जाता हूँ, तो मेरे साथ ऐसा हो रहा है, कि सामने वाले का, जैसे दोस्त और भाई है मामा जी की लड़के के पस में गया था तो वो जो कचड़ा फेकने वाला था ना कि दोस्त है तो पूरा अपन कचड़े को डाल रहे हैं अब उसमें मैं दर्शन की बातों को बोल रहा हूं तो सामने वाला वो उस तरीके से विरोट टाइप कर तू करता है क्या वाली बात आती है तू ऐसे करता है कि नहीं करता है ये बात आती है अब मैं उनको पहले तू से बात कर रहा हूं आप करता हूं आप जैसी बात मतलब संबोधन में आप बोला तो उनको अनकंफर्ट फिल होने लगा फिर उनकी कचड़ा को लेना मैं बंद कर दिया तो एकदम ही फिर उसमें क्या हुए उनके साथ जो वेवार है मेरा वो बीच में एक परदा लग गया तो उस स्थिति में मेरे को लगा कि नहीं वो वो अलग दुनिया है और यह अलग दुनिया है वाला टाइप का फिर लगा कि इसको तो जीना जोरी ही है क्योंकि साथ में ही है मतलब वहां जाने की बात फिर वापस रिटन आने की जगह मतलब एक मेरा सरकल बन जा रहा है कि कंफर्ड जोन यह वाला लग रहा है ज्यादा सुटेबल लेकिन वह वहार करने की जगह तो वह आ जाती है तो यह दोनों को टॉल्रेट करने के लिए एक ठोड़ा बता दीजी कर दीजे, क्योंकि हो रहा है मेरे साथ, उस पर वो जो लिखे थे नभी या, बाधाएं, बाधाएं, तो ये ना हो, और वयवार भी मेरे से ठीक से चलते रहे, कटू ना, मतलब इस पर मैं ये बोल रहा हूँ, जनवाद पर जब करने जाता हूँ, तो मेरे अंदर जो द्रिष्टी है, उसमें न्याय का जैसी मैं चित्रन करता हूँ, याद करता हूँ, तो वयवार में गड़बड़ी होने लगती है मेरे से, तो उस टाइम में मैं एक्टिस कैसे प्रेक्टिस मतलब अध्यान के लिए, ये पेश ट्विंटीवन में तोड़ा परतने किया है, तो ये दिखे, अभी ये क्या है कि ये जो संबंद, संबंद का अधार, उसका सभाव, संबंद, इस पर हमारा ये परयाप हमारे अंदर स्थिर नहीं हुआ रहता है, श्रवन मे क्या होता, इसको हम पढ़े रहते हैं, इंगलिश में बोलते हैं उसको साइलो, तो एक टिफन बॉक्स जैसे हमारा अध्यन है, फिर हमारा जीना दूसरे टिफन बॉक्स में, हमारा कारे तीसरे टिफन बॉक्स में, हमारा पुरा जिंदगी चौते टिफन बॉक्स में, ऐसा तक नहीं हो पाएगा जब तक ये चीज़ें आपके अंदर स्थिर नहीं होंगी, वो स्थिर होना ही शस्रद्यानिये जो यहां लिखा है फोर में, ये तीन चीज़ें समझने की वस्तु क्लियर हो जाए, मतब उसमें हमारा मन टिग गया, जीवन टिग गया, जीने की वस्तु दो ब्रांच बनेंगे, एक वस्तुगत सत्य, दूसरा वस्तुस्तिती सत्य, वस्तुगत सत्य में ये सब है, क्या है, एक तो संबन में आधार धर्म है, जीवन और लक्ष की समानता, खंता, सार भौमता, ये अभी एक तर्क है, बोड पे, ये अच्छा लगता है, तभी हम यह रहता है, उसको डालके पकाने का प्रोसस शास्त्रद्धेन है, पक के वो बर गया, भरवा बेंगन, ये ना, वो इश्रवन पुरा हो गया, थीक है ना, उसका कुछ-कुछ भाग तूटा है, तो उसके आधार पर फिर हम सुभाव को देखेंगे, ये ना, सभी मानों के साथ कैसा है, फिर प्रतिक संबंद का हमारे ध्यन में रहगा, क्रिया और प्रयोजन, फिर हम व्यक्ति को पैचानेंगे, रूप सहित, ठीक, तो हमारे अंदर जो पैचान की जो अधार है वो ये बन गई, ये धर्म, धर्म के अधार पर स्वभाव, स्वभाव के अधार पर निय करने की विधी मेरे अंदर देरे देरे इस्थिर होगा जब वेक्ति को पैचानेंगे वो गटना के जगह या उसके सर पर रहता है बाहर की गटना है वो उसमें हम गुंड सहीत ही पैचानेंगे अभी क्योंकि हमारे पास इसी की पकड नहीं है तो हम इसको उसके उपर देने जाएंगे वो नहीं लोड होगा इसकी भाषा भी नहीं लोड होगी शैली नहीं लोड होगी आप मेरे कॉलेज के फ्रेंड्स हैं मैं कभी मिलता हूं उनसे हिंदी से बाती नहीं करता हूं कि मैं इंगलिस हिंदी में बात करता हूं मेरे सी, ये वाली हिंदी निकलती हूं, इरिटेट होता है, कि कैसा हो गया तुमारा भाषा, तो गुंड सहीत निर्वा में, जहां की जो बोली भाषा है, उसी को रखना पड़ेगा, तो वो हमारे अंदर सेटिंग हो जाएगा, कि कहां पर, कैसे सेटिंग करना है, ठीक, तो उस वेक्ति की जो योगेता है, उनकी मानसिकता है, उनकी जो अपेक्षा है, उसके अनुसार फिर निर्वा करेंगे, अज्जेस्मेंट, हमको उनके जैसे बनना नहीं है, पर वो वाली भाषा बोलने से दिकत नहीं है, भाईया जी, बेहन जी, बोलने के यहां तो बेहा बेहा बोलते ही है, शत्रीस गड़ में, मैं जा रहा था ना बेहां, गाते गाते बोलते हैं, मैं बता रहा था ना बेहां, मैं आए खाता है, मैं जैसे मूँ खोलता है, आदमी को पता चलता ही है, यहां का नहीं है, फ्लैट है, जैसे यहां बोलते हैं, तो उसी शेली में वो सेटिंग है तो शेली को मैच करना मैं सिखता के अनुसार ये करना पड़ेगा अब फॉर्मिला ये है अब उसको करना हूँ वहार अभ्यास का मुद्दा है बट ये 21 पेच पर आ रहा है हम 15-18 में बंद कर दिये ये मनन में लिखा विभार तो चलता ही रहता है वैसे ही स्वधन वाला इस पर हम लोग बात किये थे मतब इस शार्ट से नहीं बट वो बोड़ पर किया था इस नोट्स स्वधन वाला दो पेज में ये पूरा स्वधन ये सम्मन का अधार तो वहाँ पर पूरक्ता नहीं मिलेगी है वहाँ पर पूरक्ता ये ही है कि मिनिमुम उतका चाहिए लिए बहुती खराब है तो फिर बचने का सोचना चाहिए दोस्त को मिलने का मतलब है कि धारू पीना है तो फिर जब तक वो पीते रहे थी कि हमको भी पीना है और इंसिस्ट करता है मैं एक बार अमेरिका में था शिकागो में मेरा मित्र जो है पिएजडी कर रहा था शिकागो यूनिवर्सिटी में तो मैं मिलने चले गया तो बिठा लिया उसने की वो मैंने बिश्की पीना है मैंने का नहीं पीना है नहीं नहीं तु ठीक है बैठ गया है मैं रहे को पसंद भी नहीं जैसे भी नहीं लगता है कि कौप राद उप रादे ठीक है तो ऐसे चूसने जैसे करता था बगल में एक गमला था, तो मैं धेरे-देरे उसमें डालने लग गया, वो लोड करते हैं गया, मैं डालते हैं गया, वो पीते हैं अपना, बात मत हो गई, वो थक के सो गया, बारा एक बज़े तक हम लोग गप मार रहे थे, कई पांच-छे वर्श पात मिले, मैं भी सो गया, शाम को उसको फोन आता है, अबे और कुछ-कुछ बोला, जो भी गाली है, फिर बोलते हैं कि तुने कल धारू का क्या किया, मैंने का क्यों, बाला तुने उस गमले में फेका क्या, मैं बाला हां, क्यों, मुझे नहीं पीना था, तुम्हें बोला पीना था, पिर दूसरा बाला का पौधा था, मैं उसको पांच साल से बता के रखा तो पुरा जल गया, एक औरकिड होता है, जो बहुत महंगा होता है, तो यही सब जदी बरदाश्य बाहर हो जाता है, भारत में सामान्य रूप से ठीक है, बहुत तकलिफ नहीं है, एक बादा लिखा था, का इसू, तो एडि हम स्थान परिवर्टन के लिए सोचते हैं, यह सब बदलने के लिए, तो इसमें गरहस्ती और आर्थिक स्थिदी की आएगी, तो गरहस्ती में परिवर्जन सेमत हो, हमारे पास आर्थिक स्थिदी, यह सब का अलग है, इनको पांच लाक में हो जाता है, इनको दो लाग चाहिए, इनको पांच करोट चाहिए वोँ एक अलग मुद्द है पांच करोट चाहिए कि नहीं यह सब उसके भाद भी आपका समस्या खतम हो गया ऐसा नहीं है उस टाइप की समस्या खतम हो जाएगी और नहीं समस्यां पैदा होगी ठीक है तो ये को क्या किला दे हैं आपने नौनिवेज को कुटे को किला दी है ऐसी सिच्विशन से मैं हैं नहीं लिखे ये सब पिर कुछ फॉर्मिला लगाना पड़ेगा बोल दीजे मुझे अलर्जी होता है ये खाने से शरीर में फॉपले निकलते हैं जिने की कला में ये सब आपको करना पड़ेगा और ये बोल दीजे की ये है मैं अपने घर में जाके दे दूँगा डबा में ले लो अब उसके सामने आपके लाएंगे तो ये सब फिर ये सब हमारे समेधन शिलता को पढ़ाना पड़ेगा ना डबे में ले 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 भाग बाहर जाते समेधने रहे मना है, मैं कोई दवाई खा रहा हूँ मेरा किड्नी फेल हो रहा है उसके लिए अईरुवेद खाया ओ किड्नी तो चेक ने कर सकता ना जहांके थोड़ी देगा कि चलो CT scan कराते है नेफरोलोजिस के पास करो मैं तेरो को खिला के रखूँगा बचने के कई विदिया है कुल मिला करिये है, वो सोचना पड़ेगा वो उससे आता है कि हम जो जानते हैं और दुनिया जाँ है, उसमें दूरी स्पष्ट होने से होगा हम जो जानते हैं और दुनिया जाँ है उसमें दूरी स्पष्टने होता है तो हम जो जानते हैं या मानते हैं भी, उस दिश्टी से हम दुनिया को देखना चाहते हैं, वो होगा नहीं, और उसको बता के भी फायदा नहीं है, तो ये करम से देरे देरे सेटिंग में आपा जाएंगे, जैसे अभी मैं इधर कितना दिन हो गए, अभी इन क्या हैं, मैं केवल दो बार खाना का रहा हूँ, सवेरे छास या कोई पपीता ले लेता हूँ, ठीक है, एक सिम्पल ही, मेरा इतना कॉंप्लिकेटर नहीं है कि सिर्वी, तो फिर बीच में मेरे कुछ काने का मनी नहीं करता, पहले भी नहीं करता था, खा लेता था, बंदी कर दिया मैंने मुझे अच्छा लगता ऐसे, तो भाई आके घर गया था, तो आंटी ने वो रख दिया था, लड्डू और उस अब चाए के साथ, तो चाए तो पी ली मैंने, फिर मैं भी सोचता हूँ कि किसी के घर उस टाइम जा रहा हूँ, तो चाए न पीलो, क्योंकि वहाँ पीना काने को, जब बान के देंगे तो तीन शार देते हैं, तिन्होंने डबा में तीन शार डाला, और भी चीज़े डाल की दे दी, तो बड़िया मेरे पास रखा रहा, मैं रोज संकेत भया को खिलाता तो चलो मेरे यहां में मिठाई किलाता हूँ, तो मैं भी एक होस्ट हो गया अंकल आ रहे तो बिश्किट दे दो, तो बिश्किट हम भी लोग ने खाते थे, और कुछ फरसानी स्टब का, तो भावी भी भुली, खाइए, खाइए, मैं यहां मन्जीत भ्या के यहां चाई पीके गया था, तो मैं रहा इतना चाई दो, तो चाई थोड़ा पिया, मैं भ अपास 6-7 लड़ो गए थे, कल, मही रखा, फिर किचन, एना, तो फिर सुनिये तो, फिर संकेत भ्या के यहां गया, रात को, हम दोनों मैट के लड़ो खाए, ठीक है, फिर मैंने कहा किया, नेक्स टाइम से, जो डब्बा है, ये तो इकी डब्बा, आपने जो डब्बा दि है, और लोग भी लगते हैं कि हर समय लड़ो खिलाता है, तो मैं जो खा नहीं पाया हूँ, उसको यह रख दिया हूँ, आज जा रहा हूँ, और रखा है, वो दो-तीन डब्बे में रखा है, अभी बैंगलोर जाके गवरी को खिलाओंगा लड़ो, सोम भया का एक और प्रशन ना करें, यह समय के साथ हो जाएगा, कुछ लोग इसमें पहले से एक्सपर्ट रहते हैं, जिन्दली जिनका बिजनस ऐसा होता है, कि लोगों के साथ उपना बैठना है, इसमें एक्सपर्ट होता है वो, हर जगे के अनुसार अपने आपको ढ़ल लेते हैं, हमारा दोस्त है, वो आएम कैलकटा एक इंसिटूट है, वहा से एंबिय के हुआ था, एशन बेंट्स में जब लगी, चार-पांच मैने बाद मिला, बुला कुछ भी करेंगे, चाए मत पिला तू, मैं मार दूँगा तुझे, बुला क्यों, बुला एशन बेंट्स में पहले साल क ट्रेनिंग होता है, कि डिलर्स के साथ, जो चोटे-चोटे गाओं है, लास्ट माइल उसी में जाना है, सैलरी उसकी लाकों की है, उन दिनों, सोलह, सत्रा लाक की सैलरी थी, पंदरा साल पहले, लेकिन काम यही करना है, वो बहले डिलर्स के साथ बात करना है, यार एकी तरी होता है मेरे से बरदाशी नहीं होता है और आप चाहे नहीं प्योंगे तो बुरा मन जाएगा तो पहले उसका ट्रेनिंग कराते हैं यह सब जिने की कलावला भाग है आगे कोई कोई आपका कुछ है बताईए पनरा मिनिट कर लेते हैं जिनका मन है मुल्यंकन का मनन का इस्टो कोईशन पूछ सकते हैं कहीं से भी ओ आठानवे पेज में से कहीं से भी यह वाला पहरा गराप मनन में और चैतियता की स्विकृति ही सयमता कि इस पॉष्टता को इस पॉष्ट करती है और नीचे बाध्यता जब कटा इस्थिती में आती है तब आचरन में प्रकट होती है इसमें तोड़ा और मतलब एक्स्प्लेइन करने है यह अभ्यास दर्शन का लाइन है अभ्यास दर्शन जो लिखा गया है कुछ भाग मनन के लिए लिखा है कुछ भाग अवधारना के लिए कुछ भाग बोत के लिए कुछ भाग अनुक बोत को परिवर्तित करने के लिए बाद देता जब कटाक्ष मतलब इसके बिना जिया नहीं जा सकता है तीव रिच्छा का प्रकटन किस चीज की बाद देता जीवन जीवन करियां को समझ के जीने की बाद देता न्याई पूरक जीने की बाद देता समाधान पूरक जीने की बाद देता केवल भाशा और कामना के रूप में न होते हुए कटाक्ष का मतलब क्या है है बोली न irony है कटाक्ष का मतलब क्रिटिसिजम कटाह लिखा है कटाह यहां कटाह लिखा है न कटाह का मतलब बो राव लिखाए इच्छक एक कारे रूप में परिवर्टित होने की जो संक्रमित इस्थिती है वा गटा इस्थिती है उसी का नाम है तीवरिच्छा मनन में क्या करते है हम जो हमने श्रवन किया है स्टेज फूर जो लिखाए नीचे उसके स्वरूप में हमारा जीवन स्वाइम हो जाना इसके लिए हम अभ्यास करते है मनन में क्या होता है मैं हूँ और मेरा ग्यान है ऐसा दोनों अलग हो जाएगा यह सब सही तुलन कई है पढ़ने से लेकर साक्षातकार तक सही तुलन की एक क्रम है यह सही तुलन हुए बिना यह एक भी पढ़ भी नहीं सकेंगे यह जैसे ही तुलन लाबा लाब में जाएगा यह आप छोड़के जॉब में लग जाएगे जैसे ही प्रिया प्रिया में जाएगा हम गूमने चले जाएगे जैसे प्रिया प्रिया में जाएगा भूलेगा ये इतना मज़ा नहीं आ रहा है मैं बागी फुस्तकों पढ़ लूँ ये सब होगा, स्विंगिंग है ना तो ये सारा सही ही तुलन है तो आभास पूर्णता को ये दि मानेंगे ये होने के बाद आभास की पूर्णता होगी पहले बाद एता है, जैसे अभी ये अध्यान करना, आपका बाद एता होना चाहिए ये अध्यान शिवर का मतलब है ठीक है ना कई बात मैंश़ ह commodit पहले से रहता है कई बात सुने के बात रहता है यसे परिशन शिवर में गूमते गामते चले गया उसके बात बाद देता बन गई थोड़ी देर के बाद वो भूला नहीं जाता है दो तिन गए तो फस गए फस गाय तो फिर फस ही जाएंगे इही बात देता है तो बात देता कि श्रिंक्ला है यह होते होते किसी समय में स्वाइम ज्यान संपन होने के लिए या न्याय संपन होने के लिए बाद्यता हो जाना कटह स्तिती आप जो पहले बोले मुझे कटाक्ष सुने दिया पर मेरे अंदर मीनिंग कटह काई है उसके शब्द में फिर कुछ भी जोड़ लेता हूँ इदर उदर से इसलिए कटाक्ष पलती है मुझे हिंदी तो आती नहीं न कटाक्ष सब्द है ही नहीं मैं और कहीं सुनाओ दर्शन में लिखा ही नहीं हो इसी का नाम है तीवरिच्छा है इसके बिना जीने सकते ये वाली स्तिती बन जाना तीवरिच्छा पुरा करम से आते जा रहे कि ये भी तीवरिच्छा का ग्रेड है वो पहले प्रेरित की रूप में रहता है उसके तीन ग्रेड है लो, मीडियम, हाई तीवरिच्छा के तीन ग्रेड है लो, मीडियम, हाई स्फुरान जैसा स्फुरान बात की सिती है पर ठीक है ठीक है और कोई कोई query स्वायम का मुल्यांकन ने दिए सही नहीं है तो उस इस्ति में अध्यान के लिए आवस्यक सामर्थ को संजो लेना संभाव नहीं है वही तो वो स्वायम का मुल्यांकन फिर सही कैसे होगा स्वायम का मुल्यांकन मतलब कौन सा पक्ष न्याय है कितना अन्याय है, कितना अन्याय है हम कहाँ पर खड़े है यदि स्पष्ट नहीं होता है तो उसके लिए अध्यन नहीं होगा न, वो पहले से सही है तो अध्यन क्यों करेगा पहले से अगर सही नहीं है तो इसलिए तो अध्यन करने है पठन कर रहे हैं पठन कर रहे हैं पठ उसकी जो जैसे हम को लगता है कि मेरा व्यवहार पक्ष ठीकी है ये इतना है मुल्यंकन के पांच क्रम में है मुल्यंकन जैसे हम को लगता है कि मेरा व्यवहार स्वभाव ठीक है धीरता वीरता उदारता सुन लिया और उसके बाद हमार व्यवहार उससे रिप्लेस होना पड़ेगा ना वट इदि मुझे लगता है मेरा व्यवहार ठीकी है तो नहीं होगा तो उसमें अध्यन नहीं हो पाईगी उस पक्ष में यसे सत्य की दिश्टी मुझे मैं है यह ठीकी है मेरा पहले से जिग्यासा है यह सब तो विशे प्रवर्टी, स्वभाव प्रात्मिक्ता इसमें यदि स्वयम का मुल्यांगा सही नहीं है मतलब अगर यह माल धीरता वीरता उदारता नहीं है और इस इसको मैं अपने पहचान पार रहा हूँ कि मुझे में चीज़े नहीं है तब भी तो वैधन के लिए पात रहा हूँ मतलब अपना सही से मुल्यांगा सही नहीं है वही उस पक्ष में मुल्यां या अप मुल्यां नहीं करना वही स्थूल रूप में तो हमको समाझ में आता है कि मैं जागरित नहीं हूँ मुझ में लोब है मुझ में हिंता है इस से अधिक तिप्ति है ये गुरु मुल्यन है ये तो स्थूल हो गया फिर देरे देरे सुख्षमत में जाएंगे तो हम अपना जो करते हैं उसके कोई एक पक्ष को तो सही मान देंगे तब ही तो आदमी जीएगा सारा पक्ष तो ये गलत है मानेंगे तो हम चली नहीं पाएंगे तो इसकी सारी डिटेल है विवार अभ्यास में सो मुल्यंकन में देखेंगे एक तो जुष्टी के अधार पर सो मुल्यंकन करना जुष्टी बे फिर स्वात परारत Umm पर्मात ए ये जो है विश्यान वेश्यान एश्यान शत्यान वेश्यान आप पढ़े थे इसके अनुसार मुल्यांकन करना ये ना इच्छाओं की भेद जो है उसके अनुसार हमारा मुल्यांकन करना ठीक है ना फिर संबंद में जो है ये सो मुल्यांकन में अधि मुल्यान निर मुल्यान ओमूलियन हो रहा ही कि नहीं इसको देख माना जैसे प्रते एक नियम लिखा एदर बहुत धिक नियम है उसका एक समसिती, विश्मसिती एक मध्यस्तिती है वैसे ही सामाजिक नियम वैसे ही एश्ना ठीक है न? वैसे ही प्रते ऐक संबंद यह सब है लॉन्डरी लिस्ट बोलते हैं इसको इंग्लिस में विवार का लॉन्डरी लिस्ट है यह इसका नम्बरिंग किया नहीं मैंने बटा भी करें करके देखें कितना मुद्दा हो गया एक दो तीन चार पानचे साथ आठ नौ दस ग्यारा बारा तेरा चौदा पंदरा सोला सतरा हैं दिखना इस वीच एकिस बाइस टेईश चवविस प्चिश्शब्स्चब्सी अथाइश सटाइस अठाइस親 और्टीष थीस Iran,32,35,38,41,43 anle 45 माननो इच्छाओं के बहुत कोई, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, लगबग 50 मान लेते हैं, राउंड फिगर, 50 पॉइंट्स हैं वेवार के, वेवार अभ्यास करने के लिए भी और 100 मुल्यांकन के लिए भी, तो ये जो 50 पॉइंट्स हैं, इसको जब हम जीने जाएंगे तो बहुत वास्ट है ना, इसे मित्र संबन्द है, 5 है, 4 के साथ अच्छा चलदा, 5 ये को प्रोब्लम करेट कर दिया हैं, तो वो 100 मुल्यांकन का मुद्धा बनेगा हमारे लिए, वो ये नहीं बनता है, तो हमारे से पता नहीं चलेगा, तो हम भार भार वही विवार करेंगे, हमको भोशी नहीं है ना, पता ही नहीं चलना है कि मैं गलक कर रहा हूं, सामने वाले को पता चलना है, इसने मुझे हट कर जह हमको समझ ही नहीं आ रहा है यह है स्वाहिम को मुल्यांकन करना तो प्रारम से लेकर एकदम सुक्ष्म तक तक तम जाएंगे तो फाइनली यह 52-53 पॉइंट्स में आएगा हाँ? सारे? व्यभार मतलब कर्म और व्यभार सब मिला हुआ है पटास ओवराल जिस ठोड़ा सा राउंड फिगर अच्छा लगता है है ना? वो कलेक्शन है दर, कलेक्शन ओफ ऑब्जेक्स इस पर एक एक पर बात करने के लिए और 30-40 गंटा चाहिए 20-30 गंटा, पठ्ठी क्या भी है यहाँ पर वो रेकॉर्ड हुआ है वो बोला, वो बाद में आप सुनना वो पूस पर ने, इस बीच में आपका चलता रहगा मुल्यांकन की नी चीजी यह सब को एक साथ याद रखना करेक्रम है पहला वो हो जाए, उसके बाद ही तो मुल्यांकन हो सब में से जो भाग याद रखते हैं इसलिए बाइट साथ सेंपल में लीजे तोड़े इस उदारता डे आज के बाद उदारता सोचो बागी सब को साइड कर दो तोड़े इस क्रोध डे, नो क्रोध डे, या क्रोध डे तो क्रोध आया है कि ने इसको चेक करना ऐसा है हाँ, देखे और एक आइडिया था मैं जब बैंगलोर में था NEP के लिए प्रस्टुति के लिए बुलाया था तो मैं गया था, National Education Policy के लिए तो उसमें उसके आया थे सत्यसाई बाबा की स्कूल के वो करता है पिंच करता है तो वो लोग बोले की वो ना week या month यूज़ करते हैं, जैसे cleanliness month तो cleanliness month में यह होगा की principle से लेकर last बच्चे तक सब लोग cleanliness पे ज्यान देंगे यह दि one month क्यूंकि one month sufficient time होता है फिर honesty week ऐसा तो प्रतेक मुले के लिए एक week दे दिया पुरा स्कूल उसमें रम जाता है पुरे हाँ तो पुरे है तो स्वोब ल्यंकन को देखेंगे तो लगबा पचास बिंदू को बनते हैं यह ना दिश्टी पुरे दिश्टी का ही second part है स्वार्थ परात और पर्मात उसका spread क्या है यह दो थीक है इसी से अन्वेशन प्रवृतियां जुड़ी है तीन फिर यह जो बुद्धियां है यह थोड़ा सा advanced है तो immediate इसको करने के आवशकता नहीं है यह कर्मदर्शन की जो बुद्धियां दी है बट यह simpler है क्योंकि दीनता हीनता कुरूर्था से यहां जोड़ के बताया है तो हमारा स्वभाव क्या है चार फिर वह चार के अंदर स्वभाव देखेंगे तो दीनता हीनता कुरूर्था फिर हीनता टाइप वन टाइप टू टाइप ट्री टाइप फॉर उसमें जल कपड़ दम पाखंड है तो चार में खुलेगा खुरूरता पुनतीन में खुलेगा परदन पर नारी पर पिड़ा में ठीक है ना दीनता एकी है बुटुस के मूल में पांच कारण है उसके अभाव जन्या एक है अक्षमता जन्या अभाव और अक्षमता उसमें फिर आलस से रोग उत्पादन में अप्रवरिती प्राकृतिक प्रकृप इता डीटेली है तो हमारी जो दीनता है उसका मूल कारण क्या है मने अनुपलब्दी है अभाव है आलस से है ना प्राकृतिक प्रकृप है यह सब पता चलेगा जैसे मेरे अंदर अभाव नहीं है मैंने कुछ बोया वो खराब हो गया वो प्राकृतिक प्रकृप है प्र तुसे दीन ताइदी हो जा रहा है यह तो यह चार हो गया फिर सामाजिक कर्म है ना मिश्रित कर्म सोथा इसी को रखा यह एकी सेट है चार फिर इच्छों के साथ बेद पांच यह वाले थोड़े अड़़ान्स वाले से शुरू हो रही है अड़़ान्स मतलब थोड़ा बाद में हम कर पाएंगे है ना चार फिर यह बहुदिक निय का मतलब है हम को पता ही नहीं यह क्या हो रहा है ना तो असंगरक को हमने विरक्ति मान लिया आदर्शवाद मान लिया यह संदोष है ना और उसके जगविशम उस्तिति उसकी संगरव और स्विधा है स्ने है स्ने का संदोष मो है ठीक और उसका विशम दोष द्वेश है वि स्रध्यन में, ठीक है, सरल्ता का समदोष्ट दैनियता है, स्वाइम के प्रती, इतना दब जाता आदमी की, वो सरल्ता जैसे दिखेंगा, अब आक्चुली दबा हुआ है, उसका विशम आवस्था अभी मान, ऐसा सब है, ये सब सो मिल्यंकन का बिंदू है, अभी अपन पठन वाले करम में हैं, तो इस अब आप ओर लोड हो जाता है, पहले में रखता था, मुझे लगए ज़्यादा हो जाता है, अभी के अध्यन मतब जो अपना करम चल दा है, ये इस करम के आने के बाद आप उसको सुन सकते हैं, स्टेज वन हो जाए आपका, पढ़ने का जो करम रेकमेंड किया है, उसमें फिर आप उसको सुन सकते हैं, ये फाइनली अधिकारिक विजी से करना सीधा, फिर मनन, स्टेज टू में, स्टेज वन का चार फेज बताया, शास्तरद्यन का, स्टेज टू में, मनन में, उस पर, मनन ठीक से हो पाएगा, फिर वे साक्षातकर पूरओक भी होगा, फिर मल्यांकन रुकता ने, आउधारना पूरओक भी होगा, इसमें से बहुत सारा छट करके दो-चार चीजे बच जाएगी आउधरणा में बोद में सब गोल हो जाएगा कुछ नहीं बचाएगा इसमें से सब सम्मध्यस्त मतलब मध्यस्त में आजाएगा तो इस विड़ी से चलता है उसके बाद सो मुल्यंकन में ये रहेगा कि हर समय सही ही बना हुआ है यही मध्यस्त जीवन का सबाव है इसी को बोद कहरे हैं बोद से शुरू हो जाता है और वो हमें पुरा हो जाता है तो हर समय हम अपने अंदर यही स्थितिया मिलेंगी हमको फिर मुल्यंकन इतना ही है कि जो आप कहरे थे कि सामने वाला व्यक्ति जहां खड़ा है उसको मैं कैसे पूरा करूँ उसके लिए फिर फोकस रहेगा उसको है अनुभा के बाद ये बीच का कॉलम पूरा सेट हो जाएगा अनुभा के पहले सेट होगा ने तो अनुभा ही ने हो वो सब बात में है बात में बात करेंगे अभी ये है कि याद हो जाए हम अभी इसक्रम में पचास है पचपन है वो याद हो जाए उसका structure clear हो जाए कैसे core relationship पे उसका हो जाए साड़े चार क्रिया बोलने के लिए साड़े चार है functioning में साड़े चार हजार विपरिया का मतलब है कि रॉंग अप्रोक्सिमेशन मतलब अप्रोक्सिमेट है पूरा नहीं unclear है यह shifted है value संचय का मतलब है कि मैंने doubt ही हो रहा है validity ही doubt है तीसरे को बोलते है विकल्प बट बाबाजी ने उसको use नहीं किया है विकल्प इस संचय और विपरिया ही पतंजय लोकसूतर के समय से चल रहा है बाबाजी ने एक ही जगा mention किया उसको मानवहार दर्शन अविद्या के सामने लिखा है sunshine और विपरिया बट लेटर्स एडिशन में वो विशय बोलके misstep हुआ है शायद ऐसा मुझे याद है मैं अभी वो देखना बंद कर दी है विपरिया आ गया वापस बीच में विशय हो गया था है नहीं है नहीं नहीं है याद है यह लास्ट एडिशन में तो मई ही रहा हूँ उसमें नहीं नहीं है ऐसे थोड़ी न कोगा एक जो टेबल है उसमें होगा यह जो दो हजार पंदरा की एडिशन है इसमें मैं 4-5 मेना لगाया हूँ लास्ट वाली जो बनी उसके बात में देखा नहीं उसको तो साथ साल हो गया पर यह सब के डीटेल में जाने के लिए आपको फूर्थ फेज में आना पुड़ेगा शोध जो पहले के यह आगे का आपका मतलब आपके बाल बाच्छे हो जाएंगे तो अब तक बहुत लंबी बात कर रहे हैं हम ऐसा कोई लाइन नहीं आनुगा दर्शेट वो जो भी भाईया बता है उनका रेकॉर्डिंग सुनना पड़ेगा क्योंकि उससे आपको जो याद है वो आप बता रहे हैं इसका आप जो बताने उसका कोई अर्थ बनता नहीं मेरे अनुशार उसको सुनना पड़ेगा तब तो बात कर पाऊ वो ठीक है वो ठीक आना चाहिए नहीं है समझ अधिक होता है उसके आंशिक्ता में विचार आया मतब आता है उससे कम हम व्यभार कर पाते हैं यदि समझ से अधिक मान लेते व्यभार हो गया या व्यवसाय हो गया या भोग हो गया तो नहीं अभी भी वैसे ही है उसको बता रहे है अनुबर दर्शन में लिखा नहीं है बोलते समय किसी ने बोला है वो ठीक पूरा मान ले हो गया प्रिया ये जो समय करने के बाद तो सब्द से अर्थ तक पहुच जाते हैं तो इसमें वह कोशन है सब्द में जो भाव है वही उसका अर्थ है बोल रहे है सब्द में जो भाव है वही उसका अर्थ है और वो स्रवन करते करते भी आर्थ तेक पहुँचेंगे, मतलब एक बार इसी क्लास हो गता है कि वही इस इस मिल्स पेपर ने मजन में भाव। शब्द में भाव नहीं होता है, शब्द के साथ जब जीवन जुडता है, तो उसका जो आर्थ जीवन में आता है उसका नाम है भाव, उसका भाव बनता है, नहीं तो वो बने गाई नहीं। भाषा कान के परदे तक पहुंचेगा, यह auditory न उसे brain तक जाएगा, जहां तो जीवन उसको pick up ही नहीं करेगा यह pick up करेगा तो उसको मतलब वही नहीं होगा, convert ही नहीं होगा, यह उसको भाषा ही नहीं समझाएगी, इस टापी चीज हो जाएगी, तो भाव जो है यह जीवन में बनता है, मेरा सहित, यह भास होने की बात को बात कर रहे तो, तो यह भाव ही finally भास आभास प्रतिती के करम में आगे जाके अनुभूती में होता है, तो किन वस्तों का भास होगा, सभी वस्तों का भास होगा, कुछ वस्तों का अभास होगा, बहुत ही कम वस्तों का प्र पतिती होगा और सुक्ष में रूप में अनुबह होगा। इसलिए अनुबह दर्शन 39 पेजिस में है। उसका भी आधायरी देखेंगो तो रिपीट है। उस आधे में जो बच गया उसमें जो कुछ-कुछ संस्कार, सुछ-संस्कार वह आला भाग। फाइनली अनुबह दर्शन निदी लिखने जाएंगो तो आर्ट लाइन में लिखी जाएगी। पांच आर्ट लाइन। ठीक है नुबह दर्शन? तो वो भी भाव है। शरवण सो जो अर्थ आ रहा है वो मतलब एक तरक ऐसे भाव ही है। "... अर्थ भाव ही है। बट उसके साथ शब्द और तरक चिपका रहता है śरवण में। हमारी समझ, और शब्द, और तरक इसका एक खिच्डी है शरवण। समझ मतलब वह भाव। उसके साथ भाशा। को बताने के लिए भाशा का चैन होगा दर्शन से ये शिफ्टिंग हो जाएगा मनन ठीक है न? नहीं भाव के मूल में समझ भी या सारा ही भाव है कौन बोलते हैं? कौन बोलते हैं नहीं पता हैं? भाव के? नहीं, तब भाव शब्दी यदि इन मूल्यों को यदि हम भाव मान रहे हैं तो इसके मूल में समझ है ये सारे भाव ही है कॉंटेक्स्ट के अनुसर हम जैसे रूप भी एक भाव है ये रूप भाव है, मैं हूँ एक भाव क्यूँ, क्योμकि मेरे होने को आप स्विकारते हो अभी जो हम भाव बोलते हैं वो इमोशन माले भाग वो भावुक हो गया तो मेरे अंदर ऐसा भाव आया मतलब मेरे अंदर कोई एक लहर चली यह जो लहर है या तो विचार हो सकता है या कोई चित्र हो सकता है या कोई आस्वादन हो सकता है ये भाव फिर यदि वो व्यभार से संबंदित है तब कई बार उसको भाव बोलते है ममता का भाव इसका भाव इसका भाव इन मूल्यों को हम भाव बोलते है तो जब आप एक्सप्रेशन बूल रहे हैं तो ये एक तो ये आप मानव की बारे में बात कर रहे है क्योंकि उसके मूल में समझ अन्यकाई में होती नहीं केवल मानव की बात है भाव एक्सप्रेशन हो रहा है मतलब उसका जो गुन है जो परसपरता में व्यक्त हो रहा है जो परावर्तित हो रहा है उसको आप भाव कह रहे हैं वही मैं कह रहा था कि ये सारा ही भाव है हम कहां से उसको देखना चाहते उसके अनुसार उस पक्ष को भाव और अन्य पक्ष को और कोई नाम देंगे यदि मैं आपके साथ व्यवार कर रहा हूँ तो मेरे अंदर जो भाव जैसे आपने पूछा तो मैं गुसा हो रहा हूँ डिफेंसिव हो रहा हूँ ओफेंसिव हो रहा हूँ दबा रहा हूँ यह सारा है आपने पूछा में चढ़ गया आपके ना तुम बार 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 यह क्वेशन पूछो यह भी एक भाव कोगे तो ये जो परसपरता में वहख तो हो रहा है ये परावर्तित हो के शरीर द्वारा वहख तो हो रहा है इसमें मुद्रा, भंगिमा, अंगहार और परावर्तन की क्रिया जीवन की ये है इसको हम भाव कह रहे हैं ये क्योंकि परसपरता में प्रकाशित हो रहा है प्रवाहित हो रहा है इसके मूल में यदि समझ देखेंगे तो ये कहना पड़ेगा कि वो जो संबंद की जो स्थिति में स्विकृति है वो समझ उसके मूल में जाएंगे तो जीवन है और अस्थित्य में उसका प्रयोजन है और उसका बोध मिलेगा तब ये जो स्थिति करिया है ये भाव के साथ जुड़ा हुआ भाव कहलाएगा वो जो बोध है वो भी भाव ही है जो बुद्धी घ्राय योग्य वस्तु है तो वो जो स्थिती गती का हम बात किये थे वो इससे संबंदित है जो बात हुआ था ना आप लोग के साथ हुआ तो था शास्तरे दिन में हम श्रिती गती की बात किये थे ना मानव स्थिती तो परिवार गती परिवार स्थिती तो है हुआ था ना स्थिती गती स्पष्टता इसलिए उसको शास्तरे दिन में रखा है उसको स्पष्टता होना पड़ेगा ये दिखा ना स्थिती गती इसको हम cover किये थे इसमें हम अभी के conversation को डाई है है ना तो व्यवहार अभी इसमें जोड सकते है मनुश्य का व्यवहार गती में भाव उस स्थिती में उसकी समझ क्या समझ उस व्यवहार की समझ व्यभार की समझ यदि गती में देखेंगे तो जीवन होना नहीं समाज तो लिखाओ भाई मैं अभी हवे में बात कर रहा हूँ मैं भोल रहा हूँ स्थिती इधर बनाता हूँ उधर कुछ नहीं है वो समझ भोल नहीं समाज पढ़ रहा हूँ जो पोल नहीं वो अलग सुनना है एक पकड में आता है न जो व्यक्त हो रहा है वो गती में है तो स्थिती में संबंद दिखेगा यदि संबंद को समिलित रूप से गती में भाव कहेंगे तो मूल में जीवन और जीवन की स्विक्रति और मानव आश्रण की स्विक्रति जो व्यवार के नियम है भई जो व्यवार के मूल्य है वो चित्त से है लेकिन उसका भाव पक चिंतन में भी है हाँ श्रद्धा प्रेम ये सब चिंतन में है न क्योंकि है क्योंकि बावा जी को वहीं मिला बुद्धी में नहीं मिला नहीं व्रित्धी में भी है कृत गयता विश्वास और गौरव ये तीनों व्रित्धी में है भाव उसका शिष्टुमूल्य विशलेशन में है और मम्ता सम्मान स्ने ये भाव एक्शली मन में है और उसका जो व्यक्त हो रहा है वो चैन में है शिष्टुमूल्य ये ना मम्ता का उदारता सम्मान का सोहदरता स्ने का निष्ठा ये मन में है तो फाइनली जो व्यक्त हो रहा है वो ये दिदेखेंगे तो ये सारी क्रियाण चित्वृत्ती और मन के जो परावरतन वाले पक्षमे है अलब चित्वृत्ती का परावरतन प्लस मन में जो परावरतन है ये मन और मेधस द्वारा फिर मुद्रा भंगिमा अंगहात के द्वारा वैक तो हो रहा है यो फूरा सेट को फिर भाव कहे है जो परसपरता में वैक तो हो रहा है तो किसी का मान लेते हैं सोजन जाता वैक तो हो रहा है वो शरीर के द्वारा कुछ तो दिखेगा तब वो विश्वास वाली बात स्थिती में है, यह हम स्विकारेंगे तब वो स्थिती समझ हो गई हाँ, स्थेटी में रहता है उसी का तुलन और कोई चितरन होता है गुच्छे के रूप में चितरन में लाये का मांजेता पूरा, उसके अनुसार पूरी चीज़ें बनेगी बृत्ती और मन के द्वारा ठीक है न, हो गया प्रशनोतरी हो गया, अठानमे पे नहीं, शुरू से ही आप बनाएंगे न उसका आंसर तो पहले से दे दिया है समझने की वस्तू आपके अठानमे पेज में मूलवद ग्यान और फलवद ग्यान लिखा है मूलवद ग्यान समझने की वस्तू है उसको हम बोले की शास्त्रेध्यन का जो आउटपुट है वो छे सूत्रों के और लेस एक कलेक्शन के रूप में आ जाएगा न्याय धरम सत्य अतार्तत वास्त ये समझने की वस्तू है जीवन, अस्तित्व, मानुटा, पूनाचरन जीने की वस्तू संबंद, मूल, स्वधन, स्वणारि, श्वपूरुष, शिष्टा, चार ये सब जीने की वस्तू परमपरा में प्रमानित करने की वस्तू क्या है? शिक्षा, न्याय व्यवस्ता, उत्पादन व्यवस्ता ये तीन खंड में आपको अलग-अलग हो जाएगा प्रत्य एक बुख भी ऐसे दिखेगी उसके वस्तु में भी ऐसे दिखेगी वो हम ऐसे देख पाएंगे उसको कुल मिलाकर शिकुड के शास्त्र ध्यन का आउटकम इतने में हो जाएगा, ये वो स्थिर नहीं हो रहा है तो फिर हमारा शास्त्र ध्यन भी बचाया है ये हमारे लिए संकेत है कई बार उसमें मिक्सिंग भी होगा विपरिया दोष शासरध्यन में बना रहता है मनं तक जाता है विपरिया दोष कुछ को कुछ मान ले तो उसका एक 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 समपल दिया था कि समाजकारे को हम समाजिक्ता मान लेंगे एक आदमी बहुत लोगों के साथ उठता गूंता है हम बोलेंगे इसका समाजिक्ता अच्छा है. जबकि वो हमारा opinion है समाजिक्ता का. जो दर्शन में समाजिक्ता लिखा है, वो तो संबन्द एवं संपर्कों का. उसको भाईया silent कर दीज़े आप. वो दर्शन में जो लिखा है समाजिक्ता. वो नहीं है. तो फिर उसमें mixing लगेगा अब ये समझने की वस्तू, जीने की वस्तू प्रमानित करने की वस्तू में हम प्रमानित करने के वस्तू को समझ इकता मान लेंगे समझ रहे हैं? ये विपर एका example है misplace हो रहा है किषडी बन गया, तो अच्छा मान रहे हैं हम वो कर रहे हैं, उसमें बहुत महिनत भी हो रहा है बट उस जगह नहीं हिट हो रहा है, जहां हो हिट होना है उसमें ये भी दिक्कत आएगा हमारा placement गलत है, तो दुनिया का भी मुल्यांक कनुशी के अधार पर होगा फिर मैं बोल दोंगा, एक कुछ भी समाजिकता नहीं है उसमें, वो कुछ नहीं करता है फिर वो अर्धेन के लिए उपयोगी है नहीं है, बहुत सारा तो ठीक है ये, ये तीन चीजें वो मुल्वद ग्यान और फल्वद ग्यान का जो टेबल 98 पेज में उसमें आप देख सकते हैं समझने की वस्तू ये छे सूतरों में दिया है वो इनी नोट्स में है नोट्स को मैं पूना पहुंच के 25 को पहुंच रहा हूँ अभी पढ़ते समय कुछ थोड़ा सा वो ध्यान आया उसको क्षेज करके भेजता हूँ आद्यन बिंदू आपका चार नंबर में हो गया ना अवलोकन अध्यन बिंदू का सूपर सिट है वाध्यन बिंदू जो संकलन है अद्यन बिंदू तो केबल बिंदू है ना उसको पढ़ लेना कभी भी उसका expansion है ना उस book में 44 से अधिक ही बिंदू है उस book में जो अवलोकन बना है संकलन part 2 उसमें अद्यन बिंदू से अधिक है यह तो पक्का है है हाँ वो बना सकते तो मैंने उसका लेजी वर्जिन निकाला है अभी सोचने को मैं जाके पेपर में लिख दूँगा अलग अलग कलर में उसको फोटो लेके डाल दूँगा फिर देदी किसी को इच्छा है वेब टीम तो बनी रहे आचल वाली उनको दे दूँगा भाया लिंक करो तो एक अचली अभी दिया था दिया है साइट पे रेकमेंडे और और स्टड़ी गाइडन्स फॉर स्टड़ी अभी आदमी आदमी से ही अधिक गाइड होके सुनता है बने जो पढ़ने लिखने के बैक्गराउंड से आते हैं अधर्वाइस जो उस बैक्गराउंड से नहीं आते हैं उनको कोई आदमी चाहिए बोलने वाला ऐसा लगता है बट इसको कर सकते हैं तो एजी है एक राउंड तो एक्चुली छे मैने के शिवर का पूरना लाब तब होगा यह फर्स्ट वेस करके जब आएगा कोई तब इसको फुल बेनिफिट मिलेगा क्योंकि आप दर्शनमाद शास्त्र को गाइड़र रूप से एक बड़िया कंट्रोल एंवार्मेंट में कर रहे हैं वो फिर उसको फुल आउटपुट निकलेगा तो आप पूरे को समझ पाएंगे अभी क्या है हम वो दर्शनमाद शास्तर को पढ़के इसको आपको एक्स्टैक्ट करना है उल्टा है वो एक्स्टैक्ट करने में टाइम लगता है actually वो extracted version ही वो आवलोकन है उसी का एक्स्टैक्ट है प्लोकन का जो शेप है वो दर्शन मतलब दर्शन के वस्तू का शेप है वो बुक का जो फ्रेम है एक फ्रेम साथ दिन में मैं आभी नहीं वो तो देखो आभी तो गरीबी का दुनिया है जागरिती की गरीबी है समे की गरीबी है प्रबोदक की गरीबी है उत्पादन का गरीबी है विनिमे का गरीबी है शिक्षा का गरीबी है सब गरीबी है ना सभेता का गरीबी है थोकता आदमी हर जगे everything is poor तो गरीबी में यही करेंगे याद वो गरीब रत बना ही ऐसा ही बना है जब जगह नहीं अठूस दो ऐसे बना है, आमाराथ शिवर जैसे ही वो गरीब रद भी, साइड में भी तीन आदमी हैं, वो गरीब रद ये साइस का बना है, उस साइस का आदमी भारत में इंडिपेंडेंस में था, सब छोटे कत्के थे, भारत में अग्रिकल्चरल राजस्तान में सब बड़े हाद, राजस्तान का कोई नहीं है ना इसमें, एक आदमी था राजस्तान का, आँ अभी विसले मुझे याद आया, यहाँ था ना राजस्तान का, हैं, जो भी, और साइज अब सब का बड़ा हो गया, तो फिटने आते हैं, देखें, 2010 में पुस्तक पढ़ाने के लिए कोई नहीं था, बारा साल में बहुत अंतर हो गया, पढ़ाने वाले 15 लोग हो गया, 2010 में पढ़ाने के लिए कोई नहीं था, बुल्यंकन कर लेते हैं, पांच-माच मिनिट में, वो to the point, मनन जैसा रखिये, क्यास पष्ट हुआ, क्यास पष्ट नहीं हुआ और अच्छा लगा, बुरा लगा तो नहीं बुलेंगे, तो न, अच्छा लगा, बस हो गया, ये वातावरन का दबाव, अब बुरा भी लग का बाहर बोलोगे उसको कि क्या शिवर ली आया, कुछ समझ में नहीं आया, अंदर नहीं बोल पाओगे, ने तो आपको असब बोशित किया जाएगा, वो आप सैन नहीं कर पाएगे, चली, फटा-फट कर लेंगे, 10 मिनिट से मुझे भी बोजन करके इनके साथ सवारी लें भाईया जी, सबसे पहले तो आपको बहुत बहुत धन्यवाद, जो इतना अच्छी, मतलब इतनी अच्छी चीज हमारे सामने आपने रखा, कैसे पढ़ना है, कैसे पठन करना है, मानन, श्रवन और अभी रध्यन, प्रक्रिया जो आपने समझाई, वो बहुत अच्छा सब्सकार, अच्छी हमारे का मतली ट्राफा जो आइया, ठर्वन भी रखाो जो इसदें बध्यन पाल जो 25 नहींद हुआ है, पांच फेस्वेस्वीधान कहीं नहीं है, पांच फेस्वेस्वेस्वीधान कहीं नहीं दिया नहीं, इसनलिए ऐसा अछध से Aww श्रुऩ कूंक सर उसमें आएगा, उसमें आएगा, योग गिता भी चेक बात जब पढ़ाने, जो आइगा, लना वाले पढ़ते हैं, तो उसमें कहीं कम्परीजन आजाता है, जिए पढ़ते हैं, लाव वाले उसको ऐसे टराइगा, तो इसे कम्परीजन आजारा को ही जो अपना कंश्टिविशन के लाओ कि शुखत वह दो गई फड़क ऑने इंड़रु थे विदय रहादु। वे उतों कहने के छड़ा मैच गू था को थो ने होता है। फिर नें ते सहथ पूरा है, जुखत था है। अज़े नाव जो मैच ने करें लिपाइस जोस्क्ते है। जब हम आये थे तो यही था कि पहले दिन आये थे तंसेकर भीया संगेत भीया तो बोले थे कि यह अपन भले अध्यान बोलते हैं च्छै मैने का लेकिन यह पठन है कहीं ने कहीं सबसे अर्थाप पकड़ लो और बीच बीच में एक तंसेकर भीया आके बोला करते थे कि प्रभुधक मुक्त आपको बनना है श मैने बाद ताकि आपके जिगया साइं जैसे अब यह स्पेसिफाय ओगा ही किस से क्या पूछना है किससे मरो को सए ह्माग में में किस किस से क्या पूछना किस से क्या उतर मिला यह हो गए चाहिए अपन वाट्सअप से फॉन से पूछें तो प्रवधक मुक्त वाला बोलते था तो उसमया संभौ लगता था बोला करते था भी आगे बीजविश में तो अब यह लग रहा कि तीन बार पढ़े और उसको बार बार पढ़ने का मन का रहा क्योंकि पूरे उसका सार्च तब तो ही लग रहा हो हाँ तो जाने के बाद हम लोग मतलब कैसे करेंगे लेकिन आपने बताया है और वो प्रक्रिया तो बहुत अच्छा लगा कि आप लग यही रहा था कि यहां से जाने के बाद हम क्या नीरंतर कर पाएंगे बाहर तो आप जानते ही जैसे हैं तो वैसे में हम जी पाएंगे क्या लेकिन आपने बताए कि हर एक गोजटी मतलब कोई ऐसी गोजटी में जॉइन कर लो आप और फिर उसमें ले लगाता नीरंतर आप करते रहो तो आपका हो सक तो वो हमको अच्छा लगा तो वही तबिया कि अब जैसे वही ने जैसे बोला कि हमको अब 6 मैने बाद खाए कि अब फरवरी जल जाए अब ही क्या थोड़ा सा बेचानी बढ़ रही है ना खातम हो रहा है तो अब टाइम बहुत जादा खीच रहा ऐसा लग रहा है सब हम आपस में चर्चा हुई है तो टाइम जादा खीच रहा है तो जाने के बाद क्या करेंगे तो अब यह तो बहुत लंबा प्रोजेक्ट मिल गया अपने उपर जीने के लिए अपने वादा है समझना है जीना है फिर कही ने कहीं परमपरा में या प्रमान में वह आई तो यह अच्छी रूपरेखा मिल गए उसके लिए आपने जो उपना सोध 10-15 साल का निचोड़ जो दे दिया हमको तो हमारा कहीं ने कहीं प्लस हो गया उत्ता समय हमारा बच गया तो अपन 15 के बाद अपनी गिंते शुरू करें 15 साल के बाद तो उसके लिए बहुत सारा कृत गता मन से और समझ काफी आ रहा वैसा पकड़ में आ रहा है चीजें ठीक थेंक यू हमस्ती मेरो को ये जो अब बताए ना विद्यार थी ग्रिहस्त भॉयति अनि ये इसमें मैं आपने आपको जब मैं कैसे पढ़ूंगी छे मेने कध्यन कर लिया अब आगे प्रोसेस कैसा होगा एक मन में प्रशन उलता था पर एक धे आप पनी स्थेर कर दिये कि आसानी से ग और एक रास्ता बता दिये किस रास्ते में चलना है अभी था हम को रास्ता टॉर्च की रोशन दिख रही थी रास्ता नहीं दिख रहा था तो रास्ता एक मिल गया भी या अभी अभी दो माने पहले ऐसा हो गया था कि जो पढड़ रहा था उसमें पहले जो परिचस यर करता था तो उससे हम सुरूर एक दो मेरे में जो भी पढ़ रहा था सून रहे था वो दीन भर दिमाग मैं मतलब चल रहा था यह अच्छा ऐसे ऐसे करके अभी पिछले दो मेहने से लगवा को रूख सा गया था हम पढ़ रहे हैं और बहार निकल को वो मतलब चल रहा था वो नहीं हो रहा था अभी अध्यन प्रक्रिया में जब से मतलब यह चालू हो गया है उसके आसे फिर पहले जैसे हो गया मतलब एक दम अच्छे से पूरा जूड रहा है अच्छा यह वाला बुक में ऐसा लिखा था मतलब कई सार मिक्स भी हो जाता है कई सार जूडता है मतलब जूडना चालू हो गया है तह अभी ऐसा है कि एक पीच जीसे अध्यन प्रक्रे विधिया है एक पेज पढते हो तो एक गंटे तक उसी में सोचते रहते यह अच्छा इसा है प्र ऐसा है तो मतलब अब जूडने हुआता है अब झूडना चालू हो कर आ और अध्यान प्रक्रिय में तो वो चीत रहता है, मतलब सूब एक पेश पढ़ लिए तो पुर दिन भर भी चलते रहता है, दो पेश पढ़ लिए तो वी चलते रहता है, तो ये अध्यान प्रक्रिय तो बहुत सहयक होगा, फिर से चालो हो गया, मतलब मशीन बंद हो गया तो और मतलब जी समवाद और इसको मिला कर पढ़ रहा था तो इतना मतलब अच्छा लग रहा था, क्लियर हो रहा था ये कि बस पढ़ते जाओ पढ़ते जाओ रूखने करने ही मतलब एक घंटे के लिए पढ़ने बाद तो डाए घंटे बाद डूटते था ऐसा हो गया था इस्तिति बहुत मतलब संक्लन करके आपने बहुत सहयोग किया हम लोग का और सब मतलब सब ठीक अभी तो विद्यार्थी वाले में हूं बहुत टाइम है अभी सासरा ध्यान के लिए बहुत समय भी ती इन चार पांच शे साल है उसमें भी पुरा ध्यान दूँगा ऐसा है बहुत धन्यवाद रहे इतना अच्छा संक्लन की कशिती गख्यार्थी ती हम राधियन बश्यार्थी पढ़ा ध्यान के लिए इन चार्थी आठीब हुता है जेसे पर ढगोना रिए टेसे लिए बहुत बढ़ा कुए रेवाला धूमाने के यहां यसे इसे इसे इतना का आपके रहे दिए जो लिए और शुद्खने लिए और अब पढ़ रहे न तो ऐसा भी स्वास आ गया कि अब पढ़ लेंगा के लिए मतलब की बहुत ज्यादा दिक्कत नहीं होगा नमस्ते भी तो वांग में का पूरा इस्ट्रेक्शर देखने को मिला ये हमारा दर्शनवाद सास्त्र पठन पूरे हो गये थे फिर ये अध्यन परक्रिया जो आपने लिया वो काफी मेरे से जुड़ा और इसाधार पर आगे को लेकर के मैं विद्यारती के फेजेस में हूँ तो पांस से साथ का जो टाइम मोर्निंग में बताए कि पढ़ लिये दर्शनवाद और फिर बाकी जो भी साधन के रूप में जो भी आज की परिस्तिति में जो भी करना पड़े वो साधन के ही रूप में होगा यह मेरे को बहुत अच्छा लगा और यह लंबा चलते रहेगा और इसी के बीच में जो होना है वो होगा तो इसकी काफी स्थीरता यह दिखी और यही इसको कंटिन्यू करूंगा और जो आपने बताए कि बीच बीच में परिचे सिविर में भी जाना चाहिए यह नहीं कि अब हम अलग डारेक्शन में जाएंगे वेसे नहीं चलेगा हम मिलके ही रहेंगे साल भर में कभी छे महिना में या आट तिन चार महिने में कभी आप जैसे सोधारती हैं उसके साथ जाके मिल लिए चर्शा कर लिए अपनी वस्तु इस्तिती को बताए कहां तक आगे से और ये बढ़िया हुआ भी ये समाज वाली जो भागीदारी है वो में कुछ और मानता था इसमें स्पष्टा बनी की जो मानसिक्ता में परिवर्तन है वो तो अपने समझ का ही प्रकाशन होगा वो बाकी प्रयास तो नहीं कर सकते हम किसी को बदलने के कुल मिला करक अपने में ही जो बदला होगा उसी का रिफलेक्शन दिखेगा और वो ही अपने को आराम देगा और जो अभी जो पुछा परिवासा संहिता या फिर दर्शन को ट्रांसलेट करूँगा उसमें तो वो भी एक आगे के करम है वो शोध के बाद ही शुरू करने है तब तक मेर अच्छे से इसमें मन लगे आर दस राउंड पढ़ाई हो जाए पांच-छे साल बीत जाए अपने उपर इंगलीज भी लैंग्विज सीखने का मन है तो वो भी करूँगा इसके बाद ये छे मेने बाद मैं उसको भी मन लगाऊंगा अच्छे से जी थैंक यू और एक चीज़ बताऊंगा परिवार से एक दम पूरे अच्छे मन से जुड़ा रहूंगा मापिता जी रिष्टेदार उसी में रह करके काम करना है ये मेरे को बहुत अच्छे से क्लि कि हम जो सोच रहें कि जिस कम्यूनिटी से वहां से बाहर निकल के कुछ करेंगे वो बहुत मुश्किल जाएगा आगे उसी समू में या समू नहीं बोलना चाहिए उसी परिवार में रह करके उसी समाज में रह करके वहीं से जब ग्यान है तो वहीं से प्रकाश्चित होना चाहिए यह मेरे को आज नहीं दो साल बाद जब भी करूंगा वहीं से शुरू करूंगा था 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 मेरी स्थिती तो ग्रियास्त और भौतिक में है यहां से विद्यार्थिक और फेर से मूडना हो रहा है भिया तो इसमें तो खुब सारी समस्याएं दीख रही थी क्योंकि मैं पठन के लिए जो 6 महने तक रहा तब तो लगा कि मन पूरा लग गया फेर से जाके अभी घर में 15 दिन बिताया तो अब जाके पता चला कि नहीं मन तो कहीं और फेर से दोड़ने लगा दोड़ रहा है लेकिन साथ में यहां की भी जो पठन किया हुआ हूँ उसकी भी मेमोरी में तो है श्मरण में आते हुए फेर से वहां पर रुकना हो जा रहा था तो बड़ा स्मंजस की स्थिती थी तो उसके लिए आप इसमें मेरे को एक स्केल मिला जो एक फिर वाला तो वो मेरे को pin point दिखने लगा कि मेरे को क्या हाँ पर क्या करना है वो बड़ा साहग रहा और वैभार कर रहा हो तो उसमें address करने की वैभार में जो address करना है मेरे को भाव को तो उसके लिए मेरे को पठन daily regular करना है वो तो program जम गया था लेकिन कैसे करना है वो इस list से मेरे को एक दम ग्राफिक्स में column row से हो गया इसको मैं design करूंगा खुद के लिए ताकि मैं per day पढ़ पाऊं सास्तरा अभ्यास कर पाऊं यह बहुत सहे कर रहा है जी अपने स्वयम के लिए कब कैसे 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 लिखूंगा जी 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 इसमें उपर नीचे हो जाएका लग रहा है मेरे से छटवा पाऊंचवा में चले जाए यह साथ में बोथ में ताकि मेरे को बन जाए इस टाइप से बनाने वाले हो यह आपके उसको डिश्टाइब करके भेज़ूंगा तो जी ठेंक्यू बैर झाले हो जी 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 जुड़़त, जी जाएब साथ में जी जया है को झाले झाले हो जी यह जाले है ए tasks經 Day in एच्शने झाले हो जोगत झाल झाल जी तो मेरी तो यह समझ बनिया कि मुझे बहुत ही अजय अजय बेसिस्पर सारी बुक्स कवर करनी जरौत है और इंटलेक्चुल के रचियोशिती का मतलब यह नहीं कि आप पुरा प्रोसेस किपकर के ज़िए एक डिन में आजओं कि अजया एक पुराइव बिसले से से कम सबसे बात करके भी काफी परस्पेक्टिव मिला तो मुंसकी तो गुड एक्सपीरिंस थोड़ी गर्ती बनी है और परस्पेक्टिव मिला है कि कैसे अप्रोच करना है बाकी दर्शन को और कैसे आगे बढ़ना है कि यह पूरा साइकल समझ में आया तो पहले एक चीज जो मैं देखता हूं कि जंप करने वाला था हमेशा जैसे कोई भी चीज पढ़ता था तो फिर अब भी पूरी चीज समझ में आ जा जबकि यह अभी यह अपने पूरा चार बेना इतनी दिन जो बात हुई उससे यह रिया और इसके साथ में यह चीज थी कि जल्दी है में को मतलब यह समझ मैं कि यह पूरी प्रक्रिया है उस पे ध्यान देने से रहादा वो जल्दी कैसे हो जाए इस पे जादा ध्यान है तो इंपॉर्टेंस यह समझ मैं ही कि जल्दी के कारण ही मैं सो कर रहा हूं ना कि इस प्रक्रिया की वैलू करते हुए तो यह एक मतलब स्ट्रॉंग लिन स्केट्श बना कि आराम से ही चलना और यह पुरी प्रक्रिया पे ध्यान देना है समय कोई बात नहीं है इसके साथ में यह जो आपने चार बता है विद्यार्थि, ग्रस्त, बहुत तिक समाज इसमें अभी यह देखा कि यह काफी सारी जगहों से यह सारी बाते आ रही है तो फिर एक मन में स्विक्रिती बनी है प्रभाव बना है इसका और यह भी समझ में आ रहा है कि हम लोग खेत करनी अलग होगी तो जब वो चीज़े खुलेंगे आगे तो ही उन चीज़ों में मैं क्लियर हो पाऊंगा तो इससे इंपोर्टेंस भी अभी समझ में आ रही है में को कि यह जो मेरी स्टेज है विद्यार्थि वाली उसका इंपोर्टेंस किता है तो अभी नेक्स प्लैन य जिखनी है में को, स्किल पर भी ध्यान देना चालू करना है और इन चारों का संतुला नहीं वो एक चीज समझ में की जैसे भी बोले की टाइम निकलता है ताइम की कमी पढ़ती है या फिर ध्यान की कमी पढ़ती है यह साई चीजे एक दूसरे को अफेक्ट करती है तो इसम नमस्ते विया जी, नमस्ते सभी को, आज की जो पढ़ाई हो रही थी उसे मेरे को अपने पुरानी स्कूल के समय याद आ रहा था, कि जैसे हमने दस वी का एक्जाम के पहले हमने प्रिप्रेशन कर रहे थे, बताया गया था इसको इसको अच्छे से पढ़ना इसको अच्छे स रहा है और यह से बताया जा रहा है मेरे को, तो वो करम मुझे वो याद आ गया इसमें, तो पूराने से भी जोड़ पाए और काफी अच्छा लगा कि हाँ, अभी समझने का करम पहले ही समत पता था कि बहुत है, लेकिन ये चीज़ समझ अच्छा लग रहा है कि धीरे-धी समझना होगा, एक साथ तो पूरा समझना होगा नि, क्योंकि जीत साब से इतनी सारी पुस्तकों को पढ़ना है और समझना है, तो समय तो परियाप्त लगेगा इस पे, तो इस चीज़ को मन थोड़ा सा ठीक लगता है कि ठीक है, धीरे-धीरे करम से बढ़ता जाएगा आग अध्यान कई, सट, सट, सट भाग रहा है कि उसको रोकने है, बैठते हैं, फिल जाता है, फिल जाता है, ठीक है बहुत धन्यवाद आपको बिया तो भाग को सुनते से हमें यह ध्यान रखना पड़ता है, यह मजाक मजाक में बहुत सीरियस बात कर देता है, इनकी मजाक को भी बहुत सीरियसली सुनना पड़ता है बैया का स्टाइल अनलब थोड़ा अलगी है, तो एक अलग व्यू मिला, और इतने दिनों से समिक्षाएं बहुत हो गई थी, और यह तो संकल पर बन ही गया था कि अगले एक साल दबाके दम लगाना है, तो आपने इस तरह से पूरा प्रारूफ रखा, उसे अपना एक सिस बहुत सारी बुक में, बहुत सारी चीजों में, आपका अच्छा-कासा योगदान है और उन चीजों को, उन चीजों से हमें काफी यल्प हो रही है, तो यह बहुत बहुत धन्यवाद है, और भी बहुत कुछ है हो यह अपर, थैंक्यू. सभी को नमस्ते, भाईया हमारे पढ़ने में, पठन करने में बहुत बहुत सहायक है, उनके लिए बहुत बहुत धन्यवाद, भाईया बहुत अच्छे से एकदम गहराई से बताए, मैं तो आधा दिन सोते रहती हूँ, आधा दिन सुनती हूँ, उतना सुनना नहीं हो पाय सभी को नमस्ते, भाईया बहुत बहुत अच्छा लगा है, उतना पढ़ने से दिफूस्ता कहम पढ़ रहे हैं, पढ़ते पढ़ने से बताए, हमको पता भी नहीं चलता है, कि इतना भी पढ़ते रहते हैं, पढ़ने कहीं मन करते रहता है, इतना अच्छा ही लगता है पूस्ता को पढ़ने से, पढ़ने से, लेकिन एक सुछना ही है, और उसको हमको स्रावार, मनान, साक्षातकार में जाना है, तो उसके लिए हमको तो बैवहारा अभ्यास को ही मैं प्रात्मिक्ता मतलब देने की कोसिज करूँगी, सबसे मतलब माना माना के साथ कैसे अच्छे से जी पाऊं एचीज का अभ्यास करूँगी, धैन्यवाद. सभी को नमस्ते, तो मतलब मैं जितना भी सुन पाया, उसमें मैं ये देखा कि भाईया जिस स्पीट से और जिस तरीके से भाईया का ये पूरा कंटेंट है, मैं लगता था कि वो जो बोले मैं पीशे चलता था, आप आगे चले आते थे, मैं पहले पीशे चलता था, पिछली लाइन पे मैं रुका रहता था, आप अगली लाइन पे होते थे, फिर पिछली लाइन पे होता था, आप अगली लाइन पे होते थे, मैं लगता था, पिछली लाइन पे ही मैं कुछ प्रोसेस करने में रुख जाता था, पिछले कुछ समय में अभी ये देख पाया तो सुनना कोई अगर क्रिया है तो उसमें पैरलल चल पाया तो ये ठिक्ठा को प्लब दी थी और आप जब भी रखते हैं बहुत ही गहरा होता है और बहुत ही सरल तरीके से है तो उसके लिए प्रेणा भी मिलती है कि हाँ ये एक तरीका हो सकता है अपनी बातों को रखने का बहुत बहुत आभार बहुत मतलब आप आते हैं तो ऐसे ही पुरा संस्थान उत्सों से भरा हुआ रहता है कुछ तो भी बढ़िया एंबियांस हो जाता है सब लाइट मूड में आ जाते हैं बहुत सुन्दर हो जाता है तो आप ऐसे हैं इसके लिए बहुत बहुत आभार था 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 यहां पिछले तीन मेहने में तो हमारे लिए बहुत बड़ी बात है कि स्री राम भाई ने दो बार समय निकाला और हमको वाकी उमीद ही थी कि अप इतनी आसनी से समय निकाल लेंगे क्योंकि हम सब को पता है कि आपकी पारिवारिक के परिस्थितियां कुछ कि अपने समय निकालना बड़ा कटिन है घर में चार भुजुर्ग है कितने हैं चार एल्डर है चार लोग और सब 80 प्लस माता पिता सासा सुर जार हूँ तो उनकी स्वास को देखती है तो लास्टेरियों ने कोशिस कि थी तो वही स्वास की दिक्कत ही दिखाने में दिक्कत आई थी तो यह बड़ा अच्छा आपका ना बहुत ही सुंदर रह और हम चाहते हैं कि आप लगा तरह तरह संसान में औ और मैंने दोहर ग्यारा में इनको सुना था सबसे पहले आई थी तो यहर ग्यारा में ग्यारा बारा तबसे ही लगता था कि अधियन प्रक्रेपे जितना गहरा शोध आपने किया है हमें से काफी कम लोग कर पाया है और एक अच्छा एडवांटेज है कि पूर्व का अभ्य कर लेते हैं दर्शन जैसी दुरु वस्तु को आपने इतने सरल शब्दों में प्रस्चुत कर दिया है और उसको व्योस्थित कर दिया ध्यन प्रक्रिया कैसे हो तो लगतार सुनते आ रहा हूं है और हर बार कुछ इंप्रूमेंट भी दिखाई देता है हर बार कभी मैं इस हुए आपने उसको आइडेंटिफाई करके रखा है तो कभी-कभी बहुत गहरे पर चले जाते रहे हैं स्ट्राम भाई मेरे कच्छी ज्यान ने शुरुवाती दोर में सहोता रहा है तो यह काफी अच्छा रहा तो मैं समस्ता हूं कि अध्यन प्रक्रिया हमारे साथियों के एक फेस रहा और मुझे इस बर ऐसा है मसुष्वा सात दिन कम पढ़ रहे हैं हम इससे विचार करते हैं है न सात दिन कम पढ़ रहे हैं क्योंकि आप लोग को लग रहा हो ना कि काफी कुछ छूटा है यह अपनी फ्लो में तो जल्दी-जल्दी कर दिया सा लग रहा है बट बेसिकली दिखा जाए तो अध्यन प्रक्रिया ने दस दिन पंदरा दिन चलना चीए है वही में करूं न कि शायद और वही तो साथ दिन कम है नहीं बट ये जो वन टोन आफ लाइन जो फ्लो बनता है ना वो ये काला की जैसे इनके मनों की प्रश्ण आया है ना अब आप तो फ्लो में बोलके चलेगे तीन घंटे में ये तो दो लाइन वे से बोले ना पीछे मां टग गहें करके हमारे बहुत सारे साथ ही अटके ना अ प्रश्ण पर गती है तो उनको भी रीकनेक्ट करना पड़ता है तो वो रीकनेक्ट रीकनेक्शन अपने इस तर पर करना और फिर आप जो बोलना है उस पर करना यानि एक प्रोसेस मुझे ही लगा कि अगली बार अब कोशिस करते हैं भले दो पार्ट में हो ऐसा कुछ करें ऐसा मुझे लगता है कि हमको अध्यन श्विर में है ना दस दिन तो लगी रहा है याने जितनी लोग मुझे लगता अगली बार अप्र सुनने आएंगे बन करेंगा अध्यन पर क्लिए हाँ और पर्चे श्री लेने वाले है तो और मजाएगा पर्चे श्री में तो नहीं पर्चे श्री श्री पर्चे श्री है डिजाइन ने स्री राम भीया का पर्चे श्री हर व्यक्ति का अलग ब्रेंड है ऐसा है वो तो तीन से दस जून आप लोगी जानकरी के लिए नहीं तीन से दस तीन से दस 10-17 करने ठीक उसका पना अभी एकदम पूरा डेकलेर नहीं की है मैंने फर्स विक बोला था कि फर्स विक इसलिए कि हमारा क्या 10-17 में स्कूल का जो प्रिशर चलू हो जाता है ना सब एन हम चाहते हैं हमारी संसान परियार के लोग उसमों ही शामिल रहे हैं हम चुट्टियों को ध्यान में रखे करें हैं सली वो क्या कि विद्याले में एड्मिशन का प्रोसेस पूरा चलू हो जाता है पीक पर आ जाता है पंदरस चलू हो जाता है तो एनिवे तो आपका बहुत धन्याद कि आपने समय निकाला और अब जिदेशन सन परिवार की और समय आपका हार्दी काभार करते हैं धन्याद